जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्समिजन यूटूब चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्च भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस परकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस परकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है ठीक है तो दोस्तो हम देखें कि Play Store में आपको इस परकार से देखेगा यह Self Study Classes ठीक है यह Play Store में आपको Self Study Classes का एप देखने बाला है ठीक है यह image उसमें डली है यह icon यह logo उसमें डला है ठीक है अब दोस्तो इसको install करना है यहां से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहाँ पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे तो साथियो आज का session स्टार्ट करते हैं अगर अभी तक आपने self study classes app download नहीं किया है तो play store में search करें self study classes और app जरू download करने ठीक है तो दोस्तो आज का अपना पहला प्रसन इसके पहले अपने वर्नमाला को बहुत अच्छे से पढ़ा था अब आपसे पूछा जाता है यहाँ पर कि कौन सा सन्युक्त बेंजन हैं तो सन्युक्त बेंजन में चार विकलप आपके पास हैं छा है ना चा टा और अव तो सन्युक्त बेंजन पूछा गया तो सन्युक्त बेंजन हम पढ़ते हैं दोस्तों कौन कौन से छा स्रा ग्या औ और स्रा यह क्या पढ़ते हैं पण शेंयोक्त यहां पढ़ती है ठीक है यहां पर आपका बिल्कुर वगत बताना इंस्थान क्या है चार विकल्प पढ़ते हैं और 5 बर्ग का चा टा ता पा तो का बर्ग कंट से बोला जाता है उसके बाद चा बर्ग तालू से बोला जाता है का चा टा बर्ग जो मूर्दा होता है ता है ना ता बर्ग जो होता है दोस्तों वो दंत से और पा बर्ग होता है ओष्ट से ठीक है यहाँ पर आप आप च्छाप ऊचा गया, यह च्छा किस डरग में आता है। यह ररग में टीक है, तो च्छाबरग के इस जितने भी अक्षर होते हैं, वो कहते बोले जाते हैं दोस्तों से तालु से तालु से बोले जाते हैं तो आपका उत्तर भी क्या हो जाएगा यहां पर चार बिकलब आपके सामने और तालब धुनी आपसे पूछा गया है तो दो सेकंड आपको दिये जाते हैं और आपने बिल्कुल सही आंसर का चैन किया है किसर जो तालब धुनी है वो है चाबर्ग जो है चाबर्ग चाचाजा ये तालू से उच्छड़त होते हैं तो आपका उत्र कहां चला जाता है एक की तरफ ठीक है ऐ नम्मर आपका बिल्कुल सही होगा इनमेंसे कौनसा पस्चस्वर है दोस्तों पस्चस्वर और अग्रिस्वर अपनने पड़े हैं तो पस्चस्वर आपको यहां पर बताना है तो बताईए चार बिकल्प मेंसे नम्मर ए और ए नम्मर आपका बिल्कुल शाहिए ठीक है पहस्चिस्वर की अंतरगत आता है आ ठीक है तो यह आपका राइट अंसर हो जाएगा अंगला क्वेस्चन है इन में से कौन सा युग में अघोस ध्वनी हैं अघोस और सघोस आपने पड़े हैं है ना तो अघोस और सघोस कौन से होते हैं यह आपको बताना है दोस्तों तो कौन से होते हैं अपन ने पड़ा था कि दोस्तों बर्ग के प्रथम और दुतिये अक्षर होते हैं अघोस और बाकी तीन चार पांच जो वर्न होते हैं वो क्या कहलाते हैं सघोस या फिर घोस है ना तो यहाँ पर आ पा और फा ये क्या है प्रिथम वर्ण और दुतिय वर्ण है ना पा वरगे के प्रिथम और दुतिय ये क्या कहलाएंगे दोस्तो अघोस कहलाएंगे अघोस ठीक है इसको याद रखेंगे अब आपसे अंगला कोस्चिन पूछा जाता है दोस्तो काब एंजन की विसाय में नि एक तीन पाँच है ना अलप प्राण में एक तीन पाँच यानि कि प्रतम तरतिये और पंचम वरन क्या होता है अलप प्राण होता है महा प्राण दुतिये और चतुर तो होते हैं तो देखो का तो अलप प्राण है है ना का अघोस भी है क्योंकि अघोस में तो प्रतम और चान स्थान कंट है तो आपका उत्तर क्या हो जाता है यह नमबर सही हो जाता है का के बारे में पूचा गया था तो यह आपका बिलकु सही है अब दोस्तों इसके बारे में और भी प्रस्णों को देखते हैं यहां पर आ जाओ अंगला कोस्चन आपसे पूचा जाता है कि हिंदी में अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक है किस ध्वनी का सूचक है कि रहे आपके चार बिकल्ब अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक है बताईए नहीं है स्वरी नहीं है बताना है तो किस ध्वनी का सूचक नहीं है इंग्या कि या रा या फिर या तो अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक नहीं है ये आप से बताया दोस्तों आपने पढ़े होंगे कि बर्गे के पंचम जो अक्षर होते हैं यम गड़नम जो अपन पड़ते हैं दोस्तों ये पंचम अक्षर के बारे में अपन देखते हैं कि अनुस्वर से संबंदित होते हैं और यहाँ पर नहीं है पूछा गया तो यह जो या है या यह नहीं है अनुस्वर का सूचक नहीं है या तो तर क्या हो जाता है आपका डी नमबर ठीक है फिर अंगला कोस्चन आपको यहां पर बताना है दोस्तो उचान स्थान की आधार पर यहां बेंजन है तो यह क्या है बताईए उचान स्थान की आधार पर आपको बताना है तो यह किस बर्गे की अंतरगत आता है आपने पढ़ा होगा चा चा जा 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 यहां पड़ा है तो चावर्गे के अंतरगत आता है यहां तो चावर्गे आपने देखा कि यह चावर्गे का जो उच्छानिस्तान है वो क्या है चावर्गे का तो अपने देखा था कि कावर्गे तो कंट से उच्छरित होता है फिर का के बाद आता है चावर्गे तो चावर्गे क सता है तालू से तो यहां भी क्या हो जाएगा कि यहां भी बोले सर both הג सान जाता है एक इतरफ चला जाता है तेक यह नम्मर आपका बिलकु सही होगा अब अग़ गुशन आपको बताना है कि जिन ध्वनियों के संयोग से सब्दों का निर्मार होता है उन्हें क्या कहते हैं बताइए जिन ध्वनियों के संयोग से सब्दों का निर्मार होता है उन ध्वनियों को क्या कहते हैं बताइए ध्वनी पिर्ती ध्वनी वानी या फिर स्वनेम क्या कहा जाता है और आपने बिलकुल सही आंसर चैन किया है कि सर उन्हें कहा जाता है श्वनेम क्या कहा जाता है श्वनेम और आंसर आपका D नंबर बिलकुल सही हो जाता है जी नंबर सभी लोग कमेंट में जरूर बताएं वीडियो को सेर जरूर करें और सेल्फ इस्टेडी किलासेस का एप जरूर डाउनलोड करें ठीक है जहां पर दोस्तों आपके लिए कोर्स लांच किया गया हिंदी साहित का पंजाब मास्टर के डर के लिए TGT PGT आदी सबी ज ये मूर्धन उत्षिप्त ध्वनिया हैं इनका प्रयोग सब्द की आरंब मद्ध तथा अंत में सरबत्र किया जाता है या फिर दोनों महाप्राण हैं अभी चार विकल्प में से आपको चैन करने के लिए बोला गया कि ये जो ध्वनिया है इनके बिसाय में सुद्ध कतन बहा जाता है है ना तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका बी नंबर ठीक है बी की तरफ आपका राइट अंसर फिर अंगला कोस्चन है दोस्तों कि उचान की द्रश्टी से सा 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 बेंजन किस प्रकार की माने जाती है ये जो सा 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 है ये बेंजन किस प्रकार की हैं दोस्तों अंतस्त हैं, वर्थ से हैं, तालब हैं या फिर उसमें वेंजन की अंतरगत आती हैं, उच्चान की द्रश्टी से आपको बताना है, एक क्वेस्चन कई बार पूछे गए और यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाता है दोस्तों, यह कहलाती हैं क्या उसमें, उसमें कहल अंतस्त नहीं हैं, यह रा, ला, और वा, इंतस्त बेंजन के अंतर गताती हैं, ठीक है, तो अपने यहाँ पर देखा कि सर या तो है रा भी है ला नहीं है लेकिन वा है तो यहाँ पर जो हा दिया है कि अंतस्त के अंतरगत नहीं आता और चला जाता है उत्तर किस तरफ बी की तरफ ठीक है very good अंगला question है दोस्तो या रा ला वा बेंजनों को क्या कहते हैं ये भी question आपसे पूछ लिया गया और ऐसा पूछा भी जाता है कई बार तो बताईए क्या कहते हैं या रा ला और वा बेंजनों को क्या कहते हैं आसान question सबसे बनना चाहिए ये question हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तों है ना तो यहाँ पर आपका बिलकुट शही है answer क्या है अंतस्त बेंजन इन्हें कहते हैं या रा ला वा इन बेंजनों को अंतस्त बेंजन कहते हैं और एक कई बार पूछे गए हैं फिर अंगला question आपसे प परियाप्त या फिर अपन यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर आपका दो बिकल्प और दिये हैं दो बिकल्प आपको यहाँ पर दिये हैं दोस्तों यह हैं बेतोका और समुचित है ना तो यहाँ पर तो आपका यह समुचित सही हो जाएगा समुचित मतलब ओचित भी होता ह पूर्णी भी होता है इस प्रकार से ठीक है तो ये डी नम्मर तो आपका बिल्कुर सही हो जाएगा फिरंगले क्वेस्चन को अपने देखेंगे कि हिंदी वरनमाला में उसमें वेंजन कौन से हैं उसमें बताना है ये चार विकल्पें उसमें वेंजन हम पहले भी पढ़ ये कहलाते हैं क्या उसमें वेंजन और ये नम्मर आपका बिल्कुल सही हो जाता है ये नम्मर ठीक है वेरियोड हिंदी के जिन वरनों का उच्छार्ण करते समय केवल स्वास का प्रियोग किया जाए उन वरनों को क्या कहते हैं बताईए उन्वरनों को क्या कहा जाता है अगोस कहा जाता है शगोस कहा जाता है अल्प प्राण कहा जाता है या फिर महाप्राण कहा जाता है तो आपका right answer बिलकुर शही हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर उन्हें कहा जाता है अगोस क्या कहा जाता है और अगोस जो होते हैं आपने देखा होगा बर्गे के प्रिथम और दुतिये बर्गे के प्रिथम और दुतिये वर्ण क्या होते हैं अगोस होते हैं और 3, 4 और 5 यह क और सघोस और अघोस हो गए अलपिप्रान कौन होते हैं एक तीन और पांच अलपिप्रान और महाप्रान कौन से होते हैं दो और चार बरगे के दुतिये और चतोर तक्षर ठीक है इनको याद रखेंगे हिंदी में मूलते वर्नों की संक्या कितनी होती है वर्नों की संक्या तो सभी को पता है कई बार पूचा भी जाता है तो उत्तर आपका यहाँ पर चला जाता है वावन हिंदी में मूलते वर्णों की संक्या होती है बावन जो की स्थी नमबर आपका बिलकुल चाहिए ठीक है अंगला कोश्चन है हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संक्या कितनी ह यह उत्तर आपको बताना है और सुरोंकी संक्या आपसे पूचा गया तो उत्तर चला जाता है 11 की तरफ ठीक है 11 और ये नंबर आपका बिलकुँ सही है और दोस्तों 2 होते हैं कौन से अम और आहा अयोगवाह कहलाते तीक है यहां पर स्तिय आपका सही है हिंदी बारनमाला में बेंजनों की संख्या कितनी है तो ये चार विकल्प है और बेंजनों की संख्या आपको बतानी है तो कितनी माने जाती है 32, 33, 34 या फिर 36 तो आसान सा question बेंजन पूछा गया तो उत्तर हो जाता है क्या 33, 33 यानि C आपका विल्कुर चाहिए बिल्कुर राइट अंसर जिन सब् के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहा जाता है अनुस्त्वर अयोग बाह अंतस्त या फिर अकारांत क्या कहा जाता है जिन सब्दों के अंत में आ आता है और आपने चैन किया है इसर जिन सब्दों के अंत में आ आता है उन्हें कहा जाता है क्या अकारांत ठीक है और डी नम से सरल कॉस्टन है लेकिन पूछे भी जाते हैं दोस्तों इनको आपको बताना है आयोगबाह है तो अपने पड़े थे प्ड़ा था कि जो अम होता है और जो आहा होता है ये क्या कहलाते हैं ये क्लोग बहर कहलाते हैं इसको क्या बोलते इसको बिसर्ग बोलते बिसर्ग तो यहाँ पर दिया है तो यह क्या है आयोगबा है यानि कि यह नम्मर आपका बिल्कुर शाहिए फिर अंगला क्वेश्चन है कौनसा पस्चिस्वर है पस्चिस्वर बताना है अग्रस्वर और पस्चिस्वर अपनने पड़े थ तो पस्टिस्वर यहां पर आपसे पूछा गया, तो पस्टिस्वर यह question कई बार आया है दोस्तों, है ना, तो पस्टिस्वर की अंतरगत आता है कौनसा, आपका comment जल्दी से आना चाहिए, वो right answer चला जाता है, बिकल्प नमर एक तरह, पस्टिस्वर जो होता है, वो होता है, यह आपका विल्कूर शाहिए ठीक है बहुत बड़िया अंगला कॉस्चन देखते हैं यहाँ पर कि निम्न मैंसे बताईए किस सब्द में दुट्वेंजन हैं दुट्वेंजन बताना यहाँ पर पुनाह या फिर इलाहबाद दुट्वेंजन आप समझते होंगे अभी समझ सब्काइब करना है इस परकार से अगर बेंजन आती हैं तो इनको क्या कहा जाता है दुट्वेंजन आता है कई बार और जिन्होंने नहीं पड़ा होता तो बोलते हैं पूंच ली गई उसलिए तयार नहीन में हिंदिवरनमाला मेंएं आयोग वाह वरन कौन सी हैं चार बिकल्फें अयोगबाहः वर्नों को अपन कुछ चैन करना है तो कौनसे होते mandated अयोगबाहः वर्न बताईए आ आ ए ए उ उ या फिर अम पर अम हा तो अयोगबाहः वर्न पूचा गया और पहले भी अपन पड़ चुके हैं तो अम और अहा ये क्या होते हैं अयोग बाह होते हैं ठीक है कौनसा अमानक वर्न है मानक नहीं पूचा गया अमानक पूचा गया यहां पर अमानक वर्न पूचा गया तो अमानक जो वर्न माना जाता है दोस्तों एक जहा जो है जहा यह क्या माना जाता है अमानक वर्न माना जाता और उत्तर चला जाता है आपका C की तरफ श्री नंबर आपका सही है निम्न मैंसे कौन सा घोस वरन है और घोस वरन की बारे में तो अपनने पढ़ाई है घोस यानि की सघोस सघोस को ही घोस कहा जाता है तो अपनने देखा था कि बर्ग का प्रतम और दुती एक्छर अघोस औ यह क्या है पंचम वर्ण हैं यह जो है यह घ्वोस यह सगोस के अंतर गताईगा तो यह खा जो है यह दीए वर्ण है चा जो है यह पृतम है यह प्रतौ मए तो प्रतौ हम अपर ब्रंज के बताना है दोस्तों तो इस प्रकार से अपर ब्रंज के पूचे गए हैं तो अपर ब्रंज के होते हैं दोस्तों यहाँ पर 25 प्रकार होते हैं है ना तो यहाँ पर B नमबर यहाँ पर बिल्कु सही हो जाएगा छत्रग के छा, त्रा और ग्या किस प्रकार के ब बेंजन है तो अपने इनको पड़ा है कि सर जो विभिन बेंजनों के या सुरों के मेल से जो बनाय जाती है तो दोस्तों योग से बनाय जाती है अन्य वरनों की योग से बनाय जाती है वो क्या कहलाती है सन्युक्त कहलाती है तो छत्रा और ग्या कि विभिन वरनों की योग से बनते हैं और इने हम कहते हैं क्या सन्युक्त वर्न ठीक है सन्युक्त बेंजन या सन्युक्त वर्न कहलाते हैं AI वर्न क्या कहलाते हैं क्या कहलाते हैं नासिक मूर्धन ओस्ट है या फिर कंट तालब AI क्या तो आपको पता हो नीचा जाए कि जो ए ए ए हैं इनका उच्चान स्थान है दोस्तो क्या है वताई यह कमेंट में सभी लोग बिल्कुल सही, बहुत वड़ी आंसर बताया है, कि A और I, A क्या है, कंट तालू, क्या होते हैं, कंट तालू होते हैं, और बिकल्प नमबर D की तरफ आपका उत्तर चला जाता है, ठीक है, अगोस वरन कौन सा है, वरन माला में यह तो पूछा जाता है, दोस्तों, सगोस, अग कंट तालू, उच्छान स्थान, इनी को अपन को पढ़ना पड़ता है, यहना अगोस वरन बताना है, और अगोस में आपको यहां पर चार विकल्प दिये हैं, और चार में से आपको चैन करना है, तो यहां पर आपका दोस्तों सा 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 जो आते हैं, यह भी अगोस के ही आते हैं, ठीके, अपनने दोस्तों वरन के प्रिथम और दुतिये तो पड़ते हैं, लेकिन सा सा जो वाले होते हैं, यह भी काई के अंतरगत आते, अगोस के अंतरगत तो आपका उत्तर चला जाता है, डी की तरफ, ठीके, डी नमबर आपका सा, सा उसा, यह तीनों जो ख होते हैं कि अगोस वर्ण की अंतरगत आते हैं तो यहां पर उत्तर भी चला जाता है डी की तरफ ठीक है अलप प्राण बर्ण कौन से हैं अलप प्राण और महाप्राण अपनने पड़े हैं अलप प्राण एक तीन पांच यानि कि बर्गे के एक तीन पांच वर्ण होते हैं ब बी नम्मर आपका क्या हो जाएगा ए अल्प प्राण बरन कहलाएंगे तो बी आपका राइट अंसर बिलकुट शही हो जाएगा तो दोस्तो सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि ए जो ब्रजभासा है बताना है किसकी अंतरगत आती है तो आपने देखा सर कानों के खड़ी बुंदेली ब्रजभान हरी के पासे एक अपन ने कोड पड़ा था तो बोले सर ब्रज जो आती है ये पश्चमी हिंदी के अंतरगत आती है ठीक है अब पश्चमी हिंदी के अंतरगत आती है तो पश्चमी हिंदी उपभासा का जो उदै हुआ है वो सोर्स नहीं आप भ्रंच से हुआ है यानि कि आप ने जो घृत्तर बताया स्वर्स नहीं वो सिंनबर आपका बिलकुल शही हो जाता ठीक है पिर अंगला question आपको से पूछा जाता है दोस्तों यहां पर पिंदों यहां पर कमेंट में लिखिएगा जल्दी से दो सेकंड में और सातियों आपके दो सेकंड होते हैं पूरे और आपने बिलकुल सही आंसर बताया बोल स्थार आगरा की बात करोगे तो यह ब्रजभासा का छेत्र है और ब्रजभासा पस्चमी हिंदी से दोस्तों निकलती है इसको भी अंगला question आपको बताना कि इन मैंसे कौन सी लिपी नहीं है कौन सी लिपी नहीं है अर्भी गुरु मुखी देवनांगरी या अंग्रे जी बताइए कौन सी लिपी नहीं है इन मैंसे तो अपने अर्भी लिपी पड़ी है गुरु मुखी लिपी भी पड़ी है देवनांगरी लिपी भी पड़ी है कौनसी लिपी नहीं पड़ी तो आपका सही उत्तर आया है किसर अगर लिपी की बात करोगे तो यह जो अंग्रेजी है अंग्रेजी के लिपी नहीं है यह तो एक भासा है है ना तो उत्तर कहां चला जाता आपका डी की तरफ अंग्रेजी आपका हुआ था वो मागदी अपवरंश से हुआ था है ना मगद के बिहारी का बंगला ओडा असमिया में है ना तो बिहारी दोस्तो उडिया असमिया ये सबी काई के अंतरगात आती हैं मागदी अपवरंश से इनका ओदय हुआ ठीक है अब आप से पूछा गया कि बिहारी हिंदी स किसका सम्मंद नहीं है पूछा है नहीं है पूछा है तो नहीं है कौन सा नहीं है पूलिसर भोजपुरी का है मगही का भी है मैथली का भी है नहीं है तो किसका नहीं है अब दी का तो अब दी का किस से है तो इसका उत्तर हो जाएगा अब दी का है पूरवी हिंदी से ठीक है बन रहे हैं आप से question very good, बहुत बढ़िया, अंगला question है मग ही किस प्रदेश की बोली है, मग ही बताना किस प्रदेश की, अपन ने यहाँ पर पढ़ा था कि जो मग ही है ये बिहारी हिंदी की बोली है, मैतली है ये भी बिहारी हिंदी की है, पस्चमी भोजपुरी ये भी बि की है, बिहार की है, तो बी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाता है, पूचा गया है question, फिर अंगला question है यहाँ पर कि सिंधी भासा का विकास अपवरंस की किस बोली से माना जाता है, सिंधी भासा का, आपको विकल्प दिये जाएंगे, उससे पहले आप बिना विकल्प के भ बता सकते हो, शिंधी भासा का विकास किस अपवरंस से माना जाता है, जल्दी से कमेंट में लिखिएगा और यह रहे आपके दोस्तों चार बिकल्प, कौन-कौन से, सबसे पहला बिकल्प है आपका बिराचड, दूसरा बिकल्प आपका है दोस्तों पैसाची, तीसरा माग दी और चौता है दोस्तों अर्द माग दी, तो यह बताना है आपका, कि जो सिंधी है सिंधी, इसका उदय जो होता है, वो किस से होता है, सिंधी का बताना है, तो यहाँ पर आपका बिलकुल सही, अपने दोस्तों पंजाबी और लहंदा, पंजाबी और लहंदा पढ़ाता काई से पैसाची से लेकिन सिंधी की बात आती है तो सिंधी में आपका उत्तर चला जाता है ब्राचल आपका बिलकुल सही हो जाएगा सिंधी भासा का बिकास जो हुआ है वो ब्राचल अपरणस से माना जाता है यानि यह नम्मर आपका बिलकुल सही हो जाएगा ब्राचल पन्जाबी का उदय हुआ ठीक है? अंग्ला question आपको बताना है कि मुंडा भासा परिवार का छेतर कोंसा है? मुंडा भासा परिवार का छेतर बताना है? राजस्तान, मद्यप्रदेश, तमिल लाडू या फिर छोटा नांगपुर का पठार या छोटा नांगपुर का पठार बताईए जल्दी से मुंडा भासा का छेत्र कौँशा है इसका उत्तर आपको बताना हमने कई यह छेत्र पड़े है राजिस्तान पड़े है राजिस्तानी भासा भी पड़ी है है ना दोस्तो तो यहाँ पर मुंडा भासा परिवार का जो छेत्र माना जाएगा तब आपने उत्तर बताया कि सर मुंडा भासा परिवार का जो छेत्र है वो छोटा नांगपुर का पठार है और उत्तर चला जाता है बिकल्प नमबर D के साथ ठीक है अंगला question आपसे पूछा जाता है कि जहासी, जालौन, हमीरपुर में कौनसी बोली बोली जाती है यह से question कई बार आते हैं दोस्तों तोड़ा सा आपको अभ्यास करने की जूरत है जहासी, जालौन, हमीरपुर में कौनसी बोली प्रेचले थे बुंदेली, कन्नोजी, ब्रजभासा या फिर मालवी बताईए, शबी का कमेंट आने चाहिए क्योंकि आप जासी को जानते हैं जालौन, हमीरपुर इन सभी को जानते हैं, इन स्थानों को जानते हैं और इन में बोली जाती है, बुंदेली, और बुंदेली का उदय हुआ, पस्चमी हिंदी से और पस्चमी हिंदी का उदय हुआ, किस से, स्वरसेनी अप ब्रेच से, ठीक है तो यह बुंदेली याद रखे ना, जहासी जालौन, हमीरपुर का जो छेतर है, यहाँ पर बुंदेली बोली बोली जाती है, ठीक है अंगला क्वेस्चन आपको बताना है दोस्तों, यहाँ पर कि भोजपुरी बोली की उत्पत्ती हुई, तो कैसे हुई अर्द मागदी अपवरंश से हुई, मागदी अपवरंश से हुई, शौर से नहीं अपवरंश से हुई, या फिर ब्राचल अपवरंश से हुई कि मगद का मगद के बिहारी का बंगला उड़ा असमिया में तो दोस्तो बिहारी बंगला उड़िया और असमिया के मागदी अबरंस इनका उदय होता है तो भोजपुरी बोली का उदय कौन सी अबरंस से होगा मागदी अबरंस से यानि कि उत्तर B की तरफ चला जाता है आपको कई बार यात करवाया है कि अगर दोस्तो पंजाबी लहंगा लेना है तो पैसा चाहिए पंजाबी लहंगा लेना है तो पैसा चाहिए तो पैसा चाहिए तो पैसा चाहिए से बनेगा पैसा ची और क्या लेना है पंजाबी लहंगा लेना है तो यहाँ पर हो जाएगा पंजाबी और यहाँ पर हो जाएगा पैसाची यानि कि पैसाची से जो उदय होता है वो पंजाबी का होता है ठीक है और उत्तर आपका सी की तरफ चला जाता है अंगला कॉस्चन आपके लिए मगी किस उपभासा की बोली है प्रश्न किरमा के ग्यारा सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों जिन भी साथियों को कोर्स में एडवीसर लेना है 25 तारीक तक आप एडवीसर ले सकते हैं और पढ़ सकते ह तो है ये बिहारी हिंदी की उपभासा मानी जाती है कौनसी मग ही तो तर आपका कहा चला जाता है बिकल्प नमबर दी की तरह बहुत बढ़िया सभी लोगों ने बिलकुछ आई आंसर बताए हैं अब आपको बताना है दोस्तों गयाल भायाल आदी किस बोली की तरह की किरि या पर बुंदेडी भविस्तिकालेक गयाल भायल ये जो सब्द आते हैं दोस्तों कि बताईए किस बोली से संबंदित माने जाते हैं अगर आपने थोड़ा सा अनुभाव किया होगा भोजपुरी फिल्मों को देखा होगा तो गयाल और भायल ये भोजपुरी दोस्तों भ नाम है तो क्या है अन्य सही नाम बताना खड़ी बोली हिंदी का है ना ये खड़ी बोली अपन देखते हैं दोस्तों की पश्चमी हिंदी से इसका विकास हुआ पश्चमी हिंदी का विकास अना सौर सेनी अभ्रंच से होता है अपने पड़ा था पश्चमी हिंदी की बोलियो पुरिसर कौरवी में टिक कर दो मैंने कौरवी लगा दिया और उत्तर सही हो गया आपका खड़ी वोली का अन्न सही राम है कौरवी बहुत बढ़िया शबी लोगोंने बिलकुँ सही आंसर बताए हैं फिर अंगले प्रशनी की और बढ़ते हैं दोस्तो अदो लेकित मैंसे ए प्रशने किरमांग 14 में और यहां पर बताना है कि भोजपुरी का छेत्र नहीं है तो उत्तर हो जाएगा दोस्तो आपने उत्तर चैन किया है इलाहबाद यह भोजपुरी का छेत्र नहीं माना जाता है इलाहबाद और उत्तर सी की तरफ चला जाता है ठीक है अंगला क्वेस बोली जाने बाली बोली कौनसी है फैजाबाज जनपद में बोली जाने बाली बोली कौनसी है तो आपको ये जो दोस्तो अलग-अलग बोलियों के छित्र हैं वो भी आपको पता होनी चाहिए उनको भी हमें पढ़ना है फैजाबाज जनपद में जो बोली बोली जाती है वो पदमाबत लिखा गया ये बही अबदी है दोस्तो जो पूर्वी हिंदी से जिसका बेकास होता है निम्ण वैसे कौनसी भासा देवनागरी लिपी में लिखी जाती है देवनागरी लिपी में बताना है कौनसी लिखी जाती है डौंगरी मराटी कई बार एक कौस्चन पूछा नहीं है कि देवनागरी लिपी में बताना है डौंगरी और इसे नहीं लिखी जाती ओडिया ए भी नहीं लिखी जाती शिंधी ए भी नहीं लिखी जाती तो कौनसी लिखी जाती है देवनागरी लिपी में जो लिखी जाती है वो लिखी जाती है मराथी कौनसी मराथी most important question वडिया प्रशने और अंगला question आपकी स्क्रीन पर आधनिक भारतिय भासाओं का बिकास किस भासा से हुआ है प्रशने किरमांग 17 आधनिक भारतिय भासाओं का बिकास किस भासा से हुआ है तो यहाँ पर अपनने कई बार पड़ा है कि सर जो आधनिक भारतिय भासाओं है इनका जो बिकास हुआ है वो सीधा सीधा भारतिय भासाओं का माना जाता है तो अप ब्रशने के अनेक भेदों से स्वर सेनी मान लो मागदी मान लो अर्द मागदी मान लो है ना तो कुल मिलाके हम कह सकते हैं कि अप ब्रशने से हुआ है ब्रज भासा तो अलग है ब्रज बुली नाम से कौन सी जानी जाती है ये पूछा है आपसे कई बार question पूछा गया पंजाबी, मराथी, गुजराती या फिर पुरानी बंगला कौन सी वो बोली है जो ब्रज बुली के नाम से जानी जाती है और आपने प्रश्निक्रमाग 18 का उत्तर जो चैन किया है वो किया है पुरानी बंगला और आपका उत्तर चैन सही हो जाता है पुरानी बंगला, right answer हो जाता है D number, will को right answer, इनमें बिहारी हिंडी का रूप नहीं है तो कौन सी नहीं है प्रश्निक्रमाग 19 भासा को बहुत अच्छे से पढ़ना है बोलियों को अच्छे से पढ़ना है दोस्तो एक मैंने बड़या ट्रिक से भी वीडियों बनाया है बोलियों का और भासा का सर्च कर ले यूट्यूब में बड़ीया मज़ा आएगा आपको बोलियों और भासाओ के छेत्र बड़यбы haatcrise से आपको समझा दिया है एक बार पढ़ोगे question गलत नहीं होंगे और बिहारी हिंदी का रूप नहीं है तो बोले सर भोजपुरी तो है मैतली भी है अमगही भी है यह अबदी नहीं है यह अबदी तो पूर्वी हिंदी की है यह ना पूर्वी हिंदी के अंतरगत तीन वोलियां आती है अबदी बगेली और छतीजगडी ठी बरतमान हिंदी का प्रचलित रूप अबदी, ब्रजभासा, देवनांगरी या फिर स्वरास्ट्री प्रश्ण किरमाग 20 और प्रश्ण भी आपका बहुत बढ़िया बरतमान हिंदी का प्रचलित रूप बताना है यहां पर कॉस्चन थोड़ा सा गलत पूछा गया बरतमान हि हिंदी का प्रचलित रूप माना जाता है दोस्तों वो खड़ी बोली माना जाता है खड़ी बोली यह बरतमान हिंदी का प्रचलित रूप है ठीक है तो यहां पर उत्तर आपका खड़ी बोली होना चाहिए ठीक है बरतमान हिंदी का प्रचलित रूप ठीक है यहां पर भारोपिय परिवार ठीक है अब आपसे पूछा गया कि भारोपिय परिवार की कौनसी भासा नहीं है तो आपको उत्तर चैन करना है मराथी भारोपिय की है गुजराती भारोपिय भासा परिवार की है हिंदी भी है तो कौनसी नहीं है पुलिसर मलयालम के दिर्बिन भासा परिबार से सम्बंदित होती है तो तर आपका क्या हो जाता है विकल्प नमबर सी और जो भी साथ ही दोस्तों चैनल की जॉइन मेंबर बनना चाहते हैं बो चैनल की जॉइन मेंबर बनकर दोस्तों पीडियाप और स्टडी मटेरियल बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलती है ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहला आज का जो प्रस्न है कि रास्ट की भाव भाव भाचक संग्या है तो रास्ट की भाव भाचक संग्या बतानी है क्या बनेगी रास्ट की रास्ट ये बनेगी रास्ट ये ता बनेगी रास्ट रक बनेगी या फिर रास्ट ट्रेक बनेगी आपको चैन करना है लोकेंदर जी कलपना जी कि रास्ट की भावाचक संग्या क्या हो जाएगी यहाँ पर हमें दो सेकंड दिये जाते हैं कि रास्ट की भावाचक संग्या बनाने के लिए और आप यहाँ पर बिल्कुछ सही आंसर बता देते हो कि सर राष्ट की अगर भाववाचक संग्या कभी पूछी जाएगी तो हम राष्टियता लगाएंगे क्या लगाएंगे राष्टियता जो बिलकुछ सही आपने बताया कि राष्ट की राष्ट सब्द की भाववाचक संग्या होती है राष्टिये था है ना और राष्टिये सब्द ब्याकर से बिसेशन होता है क्या होता है बिसेशन होता है जिसे राष्टिये प्रितीक सम्मान राष्टिये गान इत्यादी यह ठीक है अब आपको बताना है कि लिखना किरिया से यह आपको चैन करना है उत्तर आपको क्या हो ज खट्टी और ठंडी खाद बस्तू पसंद करते हैं, बाक में संग्या का प्रियोग हुआ है, तो कौन सा हुआ है, दोबारा, चार बार, पांच बार या पिर छे बार, हैना सबी मनुस्त बचपन में मीठी, खट्टी और ठंडी खाद बस्तू पसंद करते हैं, इस बाक में संग्या का परयोग कितनी बार हुआ है कितनी बार हुआ है माई य हन यएंड वंजी देवाट जी प्रश्न किरमां के तीन में सभी Manut fare शुबार में में मीठी खट्टी और थंडी खाभ भाध तक पसंद करते हैं इसमें संग्या सब्द का जो परियोग हुआ है वो कितनी बार हुआ है पाँच बार देखो कैसे किसी व्यक्ती बस्तु इस्थान आदि नाम के गुण को क्या कहते है धर्म सवाव का बोथ कराने वाले कुछ संग्या कहते है और व्प्रोक्त बाप में शंद्या का जो प्रियोग, संग्या का जो प्रियोग हुआ है, वो कितनी बार हुआ है, पांच बार हुआ है ठीक है, तो ये भी आपको याद रखने नहीं है है ना तो कितनी बार हुआ है दोस्तों यहाँ पर, पांच बार ठीक है, इसको तो भी आपको याद रखने नहीं, अंगला यहां पर देखो, समुव बाचक संगया का बेंजक सब्द क्या है, बेरी गुड़, अन्नु जी, समुव बाचक संगया का बेंजक सब्द क्या है, नीम, कुण्ज, आम या फिर पीपल, तो आपको चें करना है, जल्दी से करो, संग्या का बेंजक सब्द बताना है तो बुलिसर ना नीम होता है ना आम होता है ना पीपल होता है होता है क्या कुंज क्या होता है कुंज कुंज समूह बाचक संग्या का बेंजक सब्द है जो संग्या सब्द किसी समूह या समुदाय का बूत कराते हैं वहाँ पर कौन सा होत संग्या की रूप रचना की आधार है तो कौन-कौन सी आधार संग्या की रूप रचना की आधार क्या है लिंग और बचन, लिंग और कारक, बचन और कारक, लिंग बचन और कारक, तो संग्या की रूप रचना की आधार क्या मान जाते हैं यह प्रश्मिक रमांग पांच में बताना है चार विकल्प हैं चार में आपको बताना है चार में से क्या सही उत्तर हो जाएगा और यहां पर दोस्तों आपका बिल्कु सही उत्तर होगा कि संग्या की रूप रचना रूप रचना की जो आधार माने जाते हैं वो आधार माने जाते हैं दोस्तों कौन से लिंग बचन और कारक, लिंग बचन और कारक, ठीक है, D नमर, संग्या की रूप रचना की आधार माने जाते हैं, लिंग बचन और कारक, अथा उत्तर D नमर, लिंग बचन कारक आपका बिलकों सही होगा, जो संदीप जी ने सही बताया है, लिंग बचन और कारक, इस संग्या की रूप रचना की आधार होते हैं, राम में कौन सी संग्या है, यह हमें चैन करनी है, यहाँ पर, कौन सी संग्या है, राम में, सभी लोग चैन करेंगे, कि राम में कौन सी संग्या है, और यहाँ पर आपका बिल्कुश सही आंसर जो हो जाएगा बोले से राम की बात करते हो तो राम में जो संग्या है वो कौन सी है इसमें से बी कैसे हो जाएगा सुषिता जी प्रस्न किरमाग 6 में बताना था तो अधिकांस लोगों ने बी बता दिया कुछ लोग डी बता रहे हैं है ना तो यहाँ पर देखो ना तो जाती बाचक है ना भाव बाचक है ना द्रब बाचक है राम तो क्या है अकेला है यानि यह ब्यक् ब्यक्ति बाचक है क्या है राम जब हम बोलते हैं तो किसी एक ब्यक्ति का बोध होता है राम जब हम बोलते हैं तो किसी एक ब्यक्ति का बोध हो रहा है ठीक है और जब हम मनुस्त बोलते हैं तो संपूर्ण मनुस्त जाती का बोध होता है तो मनुस्त जाती बाचक होगा ल बाठक की सारी संग्यां आपको पता होने चाहिए समूह बाचक प्र आपको बताना है कि किसी गुण दसा स्वभाव या कारका बूत कराने वाले सब्द क्या कहलाती हैं में बताया कि किसी गोर, दसा, स्वभाव या कार का बोध जो करवाते हैं उन्हें कहा जाता है दोस्तों क्या भाव वाचक istri नमब विलकुल सही बताया लोकेंद्री जी भाव वाचक संघ्याइस का दिशी पड़े हैं कितने पड़े हैं समूह बाचक भी आपने पड़ा है है ना और कौनसा पड़ा है कि कौनसा पड़ा जल्दी से बताओ ब्यक्ति बाचक भाव बाचक जाती बाचक शमूह बाचक और एक आपको ही बताना है द्रब्ब बाचक है ना यह आपने पड़े होंगे तो सब्द भावबाचक संग्या के उधारन है किसी भावगुर्ण दसादी का ज्यान कराने वाले सब्द भावबाचक संग्या होती है जैसे क्रोध क्रोध क्या है भावबाचक है मिठास क्या है मिठास भावबाचक है योवन भावबाचक है कालीमा ये भी भावबाचक है ठीक ह अब आपको बताना है कि जिस संग्या में केवल एक ही व्यक्ति का बोध हो वो क्या कहलाती है केवल एक ही व्यक्ति का बोध हो वो कौन सी संग्या कहलाती है ये आपको बताना है जाती बाचक संग्या ब्यक्ति बाचक भाव बाचक या फिर द्रब बाचक संग्या यानि कि प् को एक ब्यक्ति या एक बस्तू का बोत कराने वाले सब्द को ब्यक्ति बाचक संग्या कहती है ठीक है जैसे बात करें राम करश्ण सूर आगरा ये काई के उधारन है ब्यक्ति बाचक संग्या के उधारन है आगरा केवल एक सहर है सूर केवल एक आपको पता है है ना और आपक क्रश्ण और राम यह पता है जबकि ब्यक्तियों या बस्तूं की जाती का बोद कराने वाले सब्द जाती बाचक संग्या कहलाते हैं जबकि जाती का बोद कराने वाले सब्द क्या कहलाते हैं जाती बाचक संग्या और जैसे बात करें मनुस्त मनुस्त से संपूर जाती मनुस से ब्यक्ति या बस्तु के गुड़ों का बोध होता है उन्हें भावाचक संग्या कहते है जिन सब्दों में से ब्यक्ति या बस्तु के गुड़ों का बोध हो रहा है उन्हें भावाचक संग्या कहते है जैसे प्रेम भावाचक संग्या है दया भावाचक संग्या है है ना सत पूरी जाती का बोद हो रहा है वो बतानी है भाव बाचक संग्या जाती बाचक संग्या या फिर द्रब्य बाचक संग्या यहाँ पर आपको चैन करना है और जब संग्या का अपना पूरा टॉपिक हो जाएगा तो संग्या आपको समझ में आ जाएगी पूरी की व्यक्ति बाचक क्या है जाती बाचक क्या है और यहाँ पर पूरी बस्तूओं आकास जी जिस संग्या से ब्यक्तियों आबस्तों की पूरी जाती का बोध होता है उसे जाती बाचक संग्या कहते हैं जैसे मनुस्त लड़का लड़की बाल ये सारी जाती बाचक संग्या के उधारन हो जाएंगे ये तो आपको पताई है फिलाल संग्या के भेद आपको बता आठी जी दीक्षा यादाओ उत्तर हो जाएगा गोली सर संग्या के जो भेद होते हैं एक तो होती है ब्यक्ति बाचक दूसरी जाती बाचक तीसरी भाव बाचक चौती समू बाचक और पांच भी जो होती है वो होती है द्रब बाचक तो आपको टिक करना है कि जो संग्या के भेद होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं पाच प्रकार के होते हैं पाच प्रकार यानि बी नमबर आपको यहाँ पटिक करना है ठीक है और जेल प्रहरी डिसंबर 2015 और पुलिस कॉंस्टेबल और प्लाटून कमाइंडर में एक कॉस्चन पूचा गया है है ना संग्या सब् प्रश्न किरमां के ग्यारा में हमें बताना है कि दूद पानी स्वना चांदी में संग्या है तो क्या है रानी जी कांती उई के गीता रानी जी प्रश्न किरमां के ग्यारा दूद पानी स्वना चांदी में कौन सी संग्या है द्रब्ब बाचक संग्या, भाव बाचक संग्या, समुधाय बाचक या फिर जाती बाचक संग्या, तब आपका बिलकुत सही आंसर क्या हो जाएगा, आपका बिलकुत सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, उत्तर होगा क्या, विकल्प नम्मर आ, यानि द्रब्ब बाचक संग्य पूरी परिभासा हैं आपको पता चल गई तर यहां पर हम बात करें कि गुच्छा, पुंज, धेर, स्रंकला सब्दों में कौन सी संग्या होगी, जैसे आप बोलते केले का गुच्छा है ना, पुंज देखते, पुंज का धेर होता धेर, तो यह काई की संग्या होती है, यह आपको बताना है प्रस्निक्रमां के बारा में भाव बाचक संग्या गुण बाचक संग्या समूह बाचक संग्या व्यक्ति बाचक संग्या यह आपका बिलकुल सही आंसर यहां पर आपको चैन करना है आसुतोस जी हैना उत्तर हो जाएगा सा नंबर यानि समूह बाचक संग् तीन बज़े आपकी हिंदी की किलास हो रही है बहुत सारे लोग जो गोल थे पड़ाई नहीं कर रहे थे वो या थाबत ध्यान रखें तीन बज़े आपकी किलास हो रही है चार बच के विज्ञान पिक की किलास हो रही है रात में 11 बज़े जीके की किलास होती है ठीक है तो ग भाब का दसा का धर्म का या फिर गुण का बोध होता है उसे क्या कहते हैं ऐसे ही संग्या के कौश्चन आते हैं सरल कौश्चन यह आप से बन जाएंगे एक बार आपको पढ़ना ही है और यहां पर आपने अभी पढ़ाता कि अगर दसा भाव धर्म गुणा अधी का अगर ब सब्द से पदार्तों की अवस्ता गुण दोस धर्म आदी का बोध हो उसे भाव बाचक संग्या कहते हैं जैसे बात करें बुडापा तो बुडापा भाव बाचक है मिठास बचपन चडाई ठकाबट आदी है ना जबकि जिन संग्या सब्दों से व्यक्ति बस्तू आदी के स समू का बोध हो उन्हें द्रब बाचक कहते हैं घी तेल स्वना आदी इद्रब बाचक होंगे जब तक आपको 14 का उत्तर बता देना है 14 का उत्तर क्या हो जाएगा इनमें से कौन सा समू बाचक संग्या का उधारन है ये आपको बताना है मुसकान जी ये अभी बताना है अजाईब घर है, या पिर हार है, और चभदा का, आपका बिलकोस सही अंतर होगा, भीड, भीड क्या है दोक्तों? इस समू बाचक संग्या की, उधारन वाना जाएगा, बिलकोस सही अंतर बताया है, है ना, समू बाचक की देखें, कि जिन सब्दों से बस्तू या प्राणिय उसे द्रब्ब बाचक संग्या कहते हैं ये आपको याद रख लिए ना फिर दोस्तों अंगला कोश्चन हमें यहाँ पर पढ़ते हैं कि कौन सा सब्द पदार्त बाचक संग्या है ये बताना है आपको पदार्त बाचक यानि कि आपको चैन करना है ये पदार्त बाचक द्रब बाचक संग्या कौन सी है यह यहां पर चैन करना है चार है शोना विश्वास प्रसंसा या फिर जंडा तो आपका इसका सही उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा सोना यानि की आ नम्मर आपका बिलकु सही होगा सोना जिन सब्दों से किसी द्रब्या पदार्थ का बोद होता है उन्हें द्रब बाचक संग्या कहते जैसे सोना चानली लोहा दूद यह तो हो गया अंगला कोस्चन बताना है सोला का सेनक कौनसी संग्या है सेनक कौनसी संग्या है सबी लोग सेल्प स्टडी क्लासे एप डाउनलोड कर लेंगे पिले स्टोर से और बहां पर आपको इस टोर पर के लिए करना है है ना और दोस्तों हिंदी ब्याकन का भी कोर्स दीरे-दीरे सारे कोर्स कंप्रीट बहां पर आपको मिलने लगेंगे फिलहाल अभी आप बहां पर क्या करें कि दोस्तों देख लें सैनेक कौनसी संग्या है यानि कि आपका उत्तर हो ए यहांपर सैनक c नंबर अब यहांपर नहीं होना देखो सैनक मतलब हो जाएक given लेकिन अगर सैना की बात हो तो सैना क्या हो जाएगा सैना क्या हो जाएगा समुह बाचक सैना शबम बाचयक और सैनक जो होगा सेनक क्या है जाती बाचक है ना सेनक पूरे सेनक जाती की बोत करवा रहा है है ना जबकि जो सेना है वो समुह बाचक हो जाएगी इस प्रकार से confuse नहीं होना, सयनक, जाती बाचक, सयना, समुधाच, ठीक है, यह याद रखेंगे, अब यहाँ पर जाती बाचक, संग्या को चुनना है हमें, जाती बाचक संग्या को चुनना है, हिमालाए, सोना, नदी, या पिर सभा, दोस्तो आप जेल प्रहरी की कर रहे हैं, या पिर MP Policy क कर रहे हैं या MPSI की कर रहे हैं हिंदी आपके लिए बहुत important है जेल प्रहरी बालों के exam की अभी जो date है वो 20 से 29 नवंबर ही है इसलिए अच्छे से पढ़ाई करें और यहां पर जाती बाचक संग्या पूचा गया तो जाती बाचक संग्या आपने सही चैन किया है आरबाए है ना क्या हो जाएगा आकास जी नदी नदी यानि कि सारी नदिया और अगर मैं कह देता गंगा तो गंगा में आपका क्या हो जाएगा ब्यक्ती बाचक संग्या और नदी में पूरी नदिया आ गई चाहिए वो गंगा हो नर्वदा हो चाहिए कोई भी हो ठीक है यह आपको याद रख लेना है सबी लोग याद रखेंगे है ना और दिये गए बिकल्पों में से नदी जाती बाचक संग्या है जिस सब्दे से किसी एक समू है या हम बोलते ना कि हमारे देश के सैनेक बाडर पर तैनात हैं तो सैनेक जब आप नाम लेते हो तो किसी एक ब्यक्ती का नाम नहीं लेते हैं हमारे देश के सैनेक बाडर पर मौजूद हैं जो समन नहीं आ सकता है ना तो सेनेक मतलब होता है जाती बाचक और सेना मतलब होता है समुह बाचक इस प्रकार से याद रख रहे ना है बहे कारक जो संग्या या सरबनाम से किसी संग्या का वो दिस्तापित करता है बहे क्या कहलाता है बहे कारक जो संग्या या सरबनाम से किसी संग्या का संग्या का ही material आ जाएगा है ना तो आपको बताना बह कारक अभी दो दिन तो हुए एप को पबिलिस किए material में थोड़ा सा time लगेगा है ना तो बह कारक जो संग्या सरवनाम से किसी संग्या का संबंद स्तापित करता है बह क्या कहलाता है प्रशन किरमांक 18 में और 18 में आपका बिल्कुष सही हो जाएगा शंबंद कारक क्या कहलाता है दोस्तों शंबंद कारक यानि सी नंबर ठीक है यह संबंद कारक सी नंबर सब्द के जिस रूप से किसी एक बस्तू का दूसरी बस्तू किस से शंबंद प्रगठ हो अत्वा जो संब्द या सर्वनाम में किसी संब्द का संबंद कारक कहलाता है निम्न में संब्द का उधारन नहीं है तो कौन सा नहीं है ऐसे प्रशन थोड़ी से आपको टप कर देते हैं है ना तो आपको बताना है निम्न में से संग्या का उधारन नहीं है संद्री वह मानव या पर पतना तो संग्या का उधारन कौन सा नहीं है बोले संद्री तो है मानव भी है पतना भी है लेकिन क्या नहीं है वह का है सर्वनाम का है ना संग्या के इस्तान पर जो सब्द प्रियोग होते है वो सर्वना कहलाते हैं तो बह क्या है सर्वनाम ये संग्या नहीं है है ना तो बी नंबर आपका सई हो जाएगा बी नंबर वह हैना मानव तो जाती बाचक संग्या है ये भी याद रखना और निम्न में बह संग्या का उधारन नहीं है किसी ब्यक्ति बस्तु इस्थान के नाम को संग्या कहते हैं बहुत तो क्या है सर्वनाम का उधारन है है ना संग्या के स्थान पर प्रियोग किये जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं यह भी आपको बताना है अब यहां पर बताएंगे कि आज भी भारत में सर्वन कुमार पैदा होते हैं बाक्त में रिखान के सब्द में संग्या बताना है जेल प्राइवी का एकजाम अभी आपका 20 से 29 नवंबर 20 से 29 नवंबर इसलिए तो बोरह पड़ाई आप कर रहे हो क्योंकि आप लोगों ने तो छोड़ी दिया कि अब एकजाम पता नहीं कब होगा 20 से अब्यापम की साइट पर जाके देख लो अभी भी 20 तारीक यानि की इसी महीने की 20 तारीक से लेकर 29 तारीक तक एकजाम की डेट है ठीक है और यहाँ पर आपको चैन करना है कि आज भी भारत में सरवन कुमार पैदा होते हैं बाक में रेकान के सब्द में संग्या है तो व यहाँ पर आपने सिर्मन नाम देख लिया तो सा लगा दिया है ना सी के जी पंकर जी बिलको सही बताया आपने है ना बाकी लोगोंने बी लगा दिया अधिकांस लोग सी ही लगा रहा है सौनम पांडे जी बी बिलको सही है है ना अब आपको देखो कि जो सी बाले है वो ज और सभी ने C लगाया. यहाँ पर उत्तर आपका B है साथियो मुस्कान जी. क्योंकि बाक के रेकान के सब्द में जाती बाचक संग्या है. जिस संग्या सब्द में उसकी सम्पून जाती का बोध हो उसे जाती बाचक संग्या कहेते हैं. यहाँ पर आपको बताना कि आज भी भारत में शिरबन कुमार पैदा होते हैं शिरबन कुमार मतलब ऐसे ब्यक्ति पैदा होते हैं जो अपने बाप की मतारी की है ना सेबा करते हैं तो किसी एक ब्यक्ति की बात नहीं हुई यहाँ पर एक जाती की बात हो गई है कि यसे बहुत सारी सिर्वनकुमार पैदा होती है तो इसको नाम आगया सिर्वनकुमार तो इससे मतलब यह नहीं होता कि आप व्यक्ति बाचक लगा दो प्रस्ण के पूरे बाग को भी आपको पढ़ना है जिससे क्या अर्थ निकल रहा है है ना यही प्रस्ण गलत होते हैं अनन्त यादव जी और बाबुलाल जी अब यहाँ पर प्रती बर्स नदी में बार आ जाती है बाक में किस प्रकार की संग्या है यह बताना है प्रती बर्स नदी में बार आ जाती है 21 का आपको चैन करना है और यहाँ पर आपका राईस अंस जाती बाचक यानी B-Number आपका बिलकुश सही हो जाऊएगा, रॉबिन स्रमा जी ना B-Number जाती बाचक आपका सही होगा यहाँपर, फिर आङे बढ़ते हैं, अंगला को Il Caucasian हम यहाँ पर देखते हैं कि पिर्टी बर्श से कौन सा सब्द जाती बाचक संग्या नहीं है नहीं है बताना है प्रश्न किरमां के 22 में सभी लोग लाइक जरू कर देना और नीचे आपका नंबर चला है और नीचे सेलप स्टेडी क्लासेज एप जो लिखा है वह आप पिले इस टोर से डाउनलोट कर लेंगे सेलप स्टेडी क्लासेज और कौन सा सब्द जाती बाचक संग्या नहीं है ये आपको बतानी है बगुला है लड़का है आनंध है या फिर डाकु है कौन सा नहीं है ये बतानी है नहीं बोलिसे लड़का तो जाती बाचक है, है ना, और बगुला ई भी जाती बाचक है यह ना, डाकू ई भी जाती बाचक है, लेकिं आपका उत्तर क्या हो जाएगा? आनंद, आनंद हो जाएगा, आनंद आपका बिल्कुँ सही है, ठीक है डी नमबर डी नमबर नदी में बाड़ा जाती है नदी का नाम नहीं लिया गया कि गंगा में बाड़ा जाती है नदी का नाम नहीं लिया कि गंगा में बाड़ा जाती है या नर्वदा में बाड़ा जाती है नदी में बाड़ा जाती है बरसात के मौसम में बाड़ा जाती है तो नर्वदा ये क्या है? व्यक्ति बाचक संग्या है, ठीक है? तो उक्त में आनंद जाती बाचक संग्या नहीं है, जिस संग्या सब्द से शंपूर जाती का बोध होता है, बहाँ पर जाती बाचक होता है, डीड अमर आपका बिलको सही होगा, कौन सा सब्द जाती बाचक स 23 गंघा स्वर्ग मनुस्त या पर мंडल नदी में confused नहीं होना नदी मतलब जितनी नदियां है परवत मतलब जितनी परवत हैं सबी परवत आ जाएंगे यह भी आपको याद रख लिनी है और यहाँ पर कौन सा जाती बाचक संग्या है वो क्या है मनुस्त मनुस्त मतलब जितने भी मनुस्त है सारे मनुस्त इसमें जाती बाचक में आ जाएंगे और मैं बोलूं अगर कि क्या बोलूं बाबुलाल पटेल तो बाबुलाल पटेल क्या है ब्यक्ति बाचक संग्या है ये भी माला बेरागी क्या है ब्यक्ति बाचक संग्या है तो ये याद रख लेना तो इन वैसे जाती बाचक संग्या क्या है मनुस से ठीक है बी नमबर जिस उसे संग्या सब्दे से उसकी संपूर जाती का बोध हो उसे जाती बाचक मनुस, पसू, पसू जाती, पक्छी, गाउं, गाउं भी आएगा, गाउं मतलब जितने भी गाउं है सब, और मैं अगर बोलूं आपके गाउं का नाम कि मान के चलो हम कुछ बोलते दें जबलपुर, तो जबलपूर क्या है ये ब्यक्ति बाचक संग्या है ये जबलपूर केवल एक है एक तो ब्यक्ति बाचक संग्या हो जाएगी आगरा एक ब्यक्ति बाचक संग्या ठीक है इन में और मैं बोलू सहर सहर तो सहर जाती बाचक संग्या के अंतरगत आएगा क्योंकि सहर से करना है यहाँ पर खेम संग्या है लेकिन फिरभी हम कुछ गलत करके प्रशना आते हैं वो इसी प्रकार की प्रस्ण होते हैं जो हम अधिकांस गलत करते हैं तो संग्या को अच्छे से पढ़ना है प्रस्ण को अच्छे से पढ़ना है फिर उत्तर लगाना है कि कौन सा सब्द जाती बाचक संग्या होते हुए भी योग रूड होने से ब्यक्ती बाचक संग्या ह है तो आपको बताना है क्या हो जाएगा इसका सही उत्र हेमालाए स्वानम पांडे जी उत्तर इसका सही होगा हेमालाए सब्ज जाती बाचक संग्या होते हुए भी योग रूड होने से ब्यक्ति बाचक संग्या है यह ब्यक्ति बाचक ए नमबर हेमालाए ठीक है यह नमबर गंगा किस प्रकार की संग्या है दोस्तों गंगा गंगा बताना है हमें रबेंद्र सिंग जी गंगा ब्यक्ति बाचक है भाव बाचक है जाती बाचक है समूह बाचक किसी का अंसर गलत नहीं आना चाहिए अब गंगा किस पिरकार की संग्या है 26 में और अधिकान्स लोगों ने उत्तर बता रहे हैं कमला ठाकुर जी भी बता रहे हैं 26 का पड़ापट से सबी लोग बताएंगे मैं सारे आंसर देख रहा हूं किसी का प्रस्न भी गलत नहीं आने चाहिए है ना अंकुर जी फिर भी बता रहे हैं कान्ति उई के भी बता रहे हैं और राकेश जी भी बता रहे हैं तो जितने भी चार-पांच लोग भी बता रहे हैं मैंने आपको कई बार बता दिया है यहीं पर यहाँ पर और गलत नहीं करना साथी हो एक गंगा क्या है गंगा क्या है एक है कि बहुत सारी गंगा है जल्दी बताओ गंगा जब आपन लेते हैं असोग जी तो गंगा क्या है एक है यूनेक है गंगा अदुत्ती है गंगा है ना तो गंगा क्या है एक तो ये ब्यक्ति बाचक होगी कि जाती बाचक होगी क्या देखो इसको अच्छे से समझना है गंगा दोस्तों क्या है ब्यक्ति बाचक है और अगर मैं बोलूं कि नदी नदी तो नदी मतलब होता है बहुत सारी नदियां जितनी भी है चाहिए वो नर्वदा हो गंगा हो सारी नदियां नदी के अंतर गताएंगे है ना ये गंगा एक नाम है और हम पढ़ते हैं कि किसी ब्यक्ति बस्तू या इस्थान के नाम को क्या कहते हैं संग्या कहते हैं है ना तो नाम आया यहाँ पर नाम और जहाँ पर नाम आता है बहाँ पर ब्यक्ति बाचक संग्या होती है है ना किसी एक ब्यक्ति का नाम होता है और जहां पर पूरी जाती का बोध होता है जाती बाचक संग्या जो लोग गलत कर रहे हैं वो तोड़ा सा अच्छे से इसको समझ लोग गलत नहीं होनी चाहिए किसी ब्यक्ति बस्तु इस्थान तथा नाम के गुरधर्म सुभाव का बोध कराने वाले सब्द शंग्या कहलाते हैं इनमें हम पूरी संग्या भी पढ़ रहे हैं केवल एक ब्यक्ति केवल एक ब्यक्ति बस्तु या इस्थान के लिए बस्तु के लिए या इस्थान के लिए जिस नाम का प्रियोग होता है उसे ब्यक्ति बाचक कहते हैं केवल एक ब्यक्ति के लिए चाहे वो गंगा हो, है ना, चाहे वो नर्वदा हो, चाहे बात करें अंकुर ब्यास हो, या चाहे बात करें लोकेंदर जी हो, ये क्या है, सिर्फ एक ब्यक्ति है, है ना, तो एक बस्तु है, ब्यक्ति है या इस्थान है, तो इसे क्या कहेंगे ब्यक्ति बाचक संग्या, जात जंपूर जाती हम अगर मनुस्त नाम लेते हैं मनुस्त तो मनुस्त एक नहीं है जितने भी संसार में मनुस्त हैं सबका बोध हो जाता है तो जंपूर जाती का बोध कराने बाले जाती बाचक संग्या भाव आचक संग्या जिस संग्या सबसे पदार्तों की अबस्था गुण सथा, गोण, एना, दोस, धर्म आदी का अगर बोद हो रहा है, तो वो भाव आचक संग्या, ठीक है, याद रख ले ना, अन्य दोबेद समूब आचक और द्रब बाचक संग्या है, समूब आचक में जिन संग्या सब्दों के व्यक्तियों, बस्तियों आदी के समूब का यहाँ पर आजाते हैं, अच्चे से पड़ो, बहुत बढ़िया तरीके से सही हो जाएगा, यहाँ पर आते हैं कि द्रब बाचक, जिन संग्या सब्दों से किसी धातू, द्रब आदी पदार्तों का बोध हो, उन्हें द्रब बाचक संग्या कहलाते हैं, दोस्तों अब गलत नहीं होने चाहिए, द्रब बाचक हो, ब्यक्ति या जाती बाचक, अब देखते हैं किसका गलत हो, बहन है, समू बाचक, भाव बाचक, ब्यक्ति बाचक या जाती बाचक, बहन क्या है, जाती बाचक है कि भाव बाचक है, या ब्यक्ति बाचक है, प्रश्न किरमांग 27, दे खटाक से उत्तर बताओ सभी लोग बहन है क्या है शमू बाचक है बाव बाचक है ब्यक्ति बाचक या फिर जाती बाचक तो आपने बिलकुर सही आंसर बता रहा है सभी लोग कि सर बहन क्या है जाती बाचक संग्या है यानि कि D नमबर यानि कि संसार में जितने भी बहन है च चाई दिनेश की बहन हो, चाई सोक की बहन हो, अंकोर की बहन हो, सबी बहनों का यहाँ पर बोध हो रहा बहन से, यानि जाती बाचक, ठीक है, जिस संग्या सब्द से उसकी संपूर जाती का बोध हो जाता है, उसे जाती बाचक, बहन जाती बाचक है, ठीक है, दोरना किरिया स से बनने बाली भावा चक संग्या कौनसी है दोड़ना से कौनसी बनेगी भावा चक संग्या दोड़ाना दोड़ दोड़ाई या फिर दोड़ भाग तो ये थोड़ा सा कठेन क्वेस्चन है लेकिन यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि इसका सही उत्तर 20 का जो हो जाएगा दोस्तों वो क्या होगा दोड़ना किरिया से बनने वाली जो फावाचक संग्या है वो कौनसी है दोड़ यानि कि B नमबर दोड़ B नमबर अनंत जी बिलकुल सही आंसर है यहाँ पर देखो दोड़ना किरिया से बनने वाली भावाचक संग्या है क्या दोड़ जिस संग्या सब्द से किसी ब्यक्ती बस्तू आदी ब्यक्ती बस्तू ब्यक्ती पसू आदी गोड़ दसा दसा और अबस्ता आदी का बो के भेद कितने होते हैं उत्पत्ति की द्रश्टी से सब्दों के भेद कितने होते हैं संदीब जी गल्पना जी आरबाय मायराम प्रश्ण किरमांक एक मैं उत्पत्ति की द्रश्टी से शब्दों के भेद कितने होते हैं चार आपको दिये हैं उप्सन एक, दो, तीन या फिर चार तो यहाँ पर हैमलता जी उत्तर हो जाएगा आपका चार कितना हो जाएगा चार उत्पत्ती की दरश्टी से शब्दों के भेद होते हैं चार और डी नमबर आपका बिल्कु सही है ठीक है डी नमबर फिर अंगला क्वेस्चन रंग सब्द से किरिया बनती है तो कौन सी किरिया बनती है रंग से कौन सी किरिया बनेगी रंग से किरिया आपको बताने है कौन सी किरिया बन जाएगी यहां पर प्रश्ण किरमांक दो म तो में रंग से जो बनने वाली किरिया है उस किरिया का नाम क्या है वो आपको चैन करना है चलिए तो फटाक से आप करें रंग से बनने वाली किरिया कौनसी है और आपने बताया कि से रंग से बनेगी कौनसी रंगना कौनसी बनेगी रंगना रंगना एक क्या है किरिया है तो यहाँ पर टू का अंसर हो जाएगा रंग से बनेगी किरिया बनानी है अपनको संदीब जी रंग से बनने वाली किरिया होती है रंग ना है ना और रंग ना क्या है किरिया तो आपका सी नमबर बिल्कु सही हो जाएगा रंग से रंग ना किरिया बनती है है ना जिन सब्दों से किसी कार का करना या होना ब्यक्त हो उसे किरिया कहते हैं जैसे रंग और ना किरिया में लास्ट में ना आता है करना जाना है ना देखना रंगना ये जो किरिया है तो इसमें रास में क्या आता है किसी कार को करने का इसमें बोध होता है या फिर उसमें ह प्रंगला बताने आपको सब्द की उत्मा वस्ता कौन्ची है निम्न सब्द की उत्मा वस्ता कौन्ची है निम्न की उत्मा वस्ता बताना है हाँ कल्पना जी प्रश्न किर्मांग तीन में चैन करना है आपको कि सब्द की उत्मा वस्ता कौन्ची है निम्न तम वस्ता जो हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा नेमने तम वेरी गोड बी नमर आपका बिलकुँ सही हो जाएगा है ना नेमने की उत्मा वस्ता होती है नेमने तम और बी आपका बिलकुँ सही है नेमने तम है ना और उत्तरा वस्ता पूछा हो जा तो नेमने तर यहाँ पर नेमने तम होगा क्योंकि यह उत्तरा वस्ता यहाँ पर पूछा है और अनुराग ने फल करीदे में कौन सी किरिया है अनुराग ने फल करीदे आप जबाब करोगे प्रस्न करोगे क्या करीदे क्या खरीदे उतराया फल खरीदे और जब उतर में आपको कर्म देख जाए जब उतर में आपको कर्म देख जाए तो आपकी क्रिया हो जाएगी सकर्मक और यहाँ पर आपका राइट अंसर क्या होगा अनुराग ने फल खरीदे इसमें कौन सी क्रिया है और विल्कुश ही बताया कि सर फल किसने खरीदे अनुराग ने अनुराग क्या है करता फल क्या है कर्म आपने क्या किया प्रस्ट ने किया कि क्या खरीदे क्या खरीदे अगर उत्तर में आपको कर्म मिल जाए कर्म है ना तो आपकी किरिया सकर्मक और अगर कर्म ना मिले तो आपकी किरिया अकर्मक है ना तो हमें उत्तर में आ गया क्या खरीदे आपका उत्तर आ गया फल और फल क्या है कर्म है ना तो यहाँ पर आपकी किरिया कौन सी होगी सकर्मक जिस सब्द से किसी काल का होना या करना दो भेद हैं सकर्मक और अकर्मक जो किरिया कर्म के साथ आती है उसे सकर्मक किरिया कहते हैं जैसे राम फल खाता है क्या खाता है फल खाता है ये कर्म के साथ आ रहा है अनुराग ने फल खरीदे सीता गीत गाती है क्या गाती है गीत गाती है है ना क्या खरीदे फल खरीदे य कर्म नहीं होता अकर्मक किरिया के साथ कर्म नहीं होता तता उसका फल करता पर पड़ता है जैसे राधा सोती है क्या सोती है उत्तर मिल रहा के आपको क्या सोती है उत्तर नहीं मिला आपको कौन सोती है तब उत्तर मिलेगा लेकिन ये तकर्मक का उधारन नहीं है आपसे या किसे लगा कर आप प्रश्न करोगे है ना और आपको उत्तर में कर्म मिल जाए या उत्तर मिल जाए उसका तो आपकी होगी सकर्मक और उत्तर ना मिले तो होगी अकर्मक जैसे राधा सोती है क्या सोती है उत्तर मिला क्या नहीं मिला बोले सर क्या का उत्तर नहीं मिला है ना तो आपकी कौन सी हो जीगी अकर्मक कर्मक का अभाव है तथा रोती है किरिया का फल राधा पर पड़ रहा है राधा पर तो कर्मक का इसमें अभाव है ठीक है अब आपको पांच का उत्तर बताना है कि बोलने बाले बक्ता को क्या कहते हैं जै बोलने बाली बक्ता को कहते हैं, क्या कहते हैं, अन्य पुरोष, मद्यम पुरोष, प्रितम पुरोष या उत्तम पुरोष, पाच का, तो बिलकुछ सही बताया आपने, कि सरीच से बोलने बाली बक्ता को कहते हैं, उत्तम पुरोष, क्या कहते हैं, उत्तम पुरोष, यानि B न प्रियोग और अन्परुस में वह राम आदी का प्रियोग होता है है ना तो उत्तम प्रुस में क्या होते हैं मैं और हम मद्यम प्रुस में तुम आप अन्परुस में वह राम आदी का यह प्रियोग होता है ठीक है अंगला question है प्रश्ण किरमांग 6 में ब्यूत पत्ती की द्रश्टी से सब्द के कितने भेद होते हैं ब्यूत पत्ती के द्रश्टी से बताना है सब्द के कितने भेद होते हैं तीन, चार, पाँच या फिर दो, यानि कि प्रस्ने किरमांग छै का चैन करना यहाँ पर ब्यूत पत्ती की द्रश्टी से बताना है माला बैरागी जी, तो कितने होते हैं छै का बिलको सही आंसर आया, कौन-कौन से, कौन-कौन से होते हैं ब्यूत पत्ती के द्रश्टी से, आ होते हैं आपकी ब्यूत्पत्ती की दृष्टी से शब्द यानि ए नमबर आपका बिलकुश हो जाएगा ठीक है फिर यहां पर देखते हैं दोस्तों कि ब्यूत्तती की द्रश्टी से सब्द के तीन भेद होते हैं रूडय, योगएक और योग रूड़ ठीक है यह याद रख ले ना है जिन सब्दों के खंडों का कोई अर्थ ना हो बे योग रूड़ है ना जैसे मैं लिखऊं जल जल लिख दूँ और इसका अगर खंड करूँ जा अलग है ला अलग है लेकिन इसका क्या नहीं निकर रहा है कोई अर्थ नहीं निकल ला तो ये क्या हो जाएगा रूड ये क्या है रूड जैसे मैंने लिखा पार्ट साला पार्ट साला लिख दिया तो अब यहाँ पर साला अलग कर दिया और पार्ट अलग कर दिया तो पार्ट का अर्थ तो अपना निकल लिया बोले सरा ध्याय है ये तो पार्ट है है ना साला का बिद्याला है यानि कि द पीतामबर लिख दिया और इसका तीसरा अर्थ निकल रा है कोई पीला है अंबर जिसका तीसरा अर्थ निकल भा है अर्था स्त्री के अश्न, तो बहाँ पर क्या होगा, योगरूड, बहु ब्रही बचन के जितने बहु ब्रही समाज के जितने भी उधारन होते हैं, वो क्या होते हैं, योगरूड होते हैं, बहु ब्रही समाज के उधारन योगरूड सब्द होते हैं, ठीक है, योग एक और र मुभूक बाचक नहीं है, यह जो वियुत्पत्ती के आधार पर सब्द के तीन प्रकार हैं, दोस्तों, इनमें हमें देखा जाता है कि आप सब्द को खंड़ क, दो खंड़ में बनाइए, अगर इनकी सारतह कर्थ निकलते हैं, तो यह दोस्तों क्या हो जाएंगे, योगें न इन मेंसे कौन सा सब्द समूह बाचक नहीं है तो समूह बाचक नहीं है घर कौन सा नहीं है घर समूह बाचक नहीं है डी नमबर बिलकु सही है जो संग्या सब्द किसी समूदा है या समूह का बोद कराते हैं उन्हें समूह बाचक सब्द कहते हैं इन मेंसे घर सब्द समूह बाचक नहीं है अता है ए उत्तर दी अपयोक्त है ठीक है फिरंगला क्वेस्चन आपको बताना है कि जो सब्द विसेशन अत्वा किरिया विसेशन की विसेशन वतला है उसे क्या कहते हैं आठ का अंसर आठ जो सब्द विसेशन और किरिया विसेशन की भी विसेशन वता रहा ह किरिया की विसेश्टा बताने वाले किरिया विसेश्ण और किरिया और दोस्तों विसेश्ण की अत्वा किरिया विसेश्ण की विसेश्टा जो बतला है वो क्या कहलाते है अपन बोलते ना कि किरिया की विसेश्टा बताते विसेश्ण है ना और विसेश्ण और किरिया उन्हें दौनों की विसेष्टा अगर बतलाए तो वो क्या कहलाएंगे प्राभी सेषड प्रभी सेषड यानि बी नमबर जो सब्द विसेषड अत्वा किरिया विसेषड की विसेषड बताते हैं उन्हें प्राभी सेषड कहते हैं है ना प्रभी सेषड फिर अंगला कोस्च या फिर सार्व नामिक विसेशन ए पुस्ताग अभी छपी है रेखान के सब्द क्या है तब यहाँ पर आपका बिल्कुश सही आंसर हो जाएगा कौण सा हो जाएगा दी नमबर सार्व नामिक विसेशन कौण सा हो जाएगा सार्व नामिक विसेशन डी आपका सही हो जाएगा ठीक है सार्वनामिक विसेशन एह पुस्तक अभी छपी है एह जो है सार्वनामिक विसेशन होगी दी नमबर उक्त बाक में रेखान के सब्द सार्वनामिक विसेशन है जब कोई सर्वनाम सब्द संग्या सब्द के पहले आए तता वह प्रब बिसेशण सब्द की तरह संग्या की बिसेशण बताए उसे सर्वनाम एक बिसेशण कहते हैं है ना कि जैसे यह है यह सर्वनाम है उस तक क्या है संग्या है और इस संग्या के पहले क्या आ गया सर्वनाम आ गया और यह सर्वनाम क्या कर रहा है कि संग्या की क्या कर रहा है विसेस्था बता रहा है यहाँ पर तो भे क्या कहलाएंगे सा्र्वनामक विसेस्थण है ना तो याद रखो पेड़ से पत्ते गिरते हैं रेकान के सब्द में कारक्वी की वेवक्ती पहचानना है हमें पेड़ से पत्ते गिरते हैं और आपने पढ़ा होगा कि संप्रदान मतलब होता है क्या अलग होना है ना और पेड़ से पत्ते गिरते हैं तो रेकान के सब्द में जो कारक हो जाएगा कारक वो कौन सा हो जाएगा प्रस्न किरमा के 10 में उत्तर आया है क्या अपादान, कोई संप्रदान क्या होता है, very good answer, अपादान है ना, तो पेड से पत्ते गिरते हैं और इसका उत्तर होगा क्या, अपादान ठीक है, संग्या के जिस रूप से एक बस्तू का दूसरी से अलग होना पाया जाता है वो कहलाता है दोस्तो अपादान क्या कहलाता है, अपादान, है ना, यानि कि आपका जो सी नंबर है, वो बिल्कुश सही हो जाएगा लेकिन अलग होने के लिए पेड से पत्ते गिर रहे हैं तो अपादान आपका बिल्कुश सही है अपादान very good पक्ची उँची उड़ान उड़ रहे थे रेखान के सब्द कौन सी संग्या है उँची उड़ान उड़ रहे थे ब्यक्ती बाचक, जाती बाचक, भाव बाचक या समुव बाचक पक्ची उँची उड़ान उड़ रहे थे एक कौन सी संग्या है दोस्तों यहाँ पर बोले सर ब्यक्ति बाचक तो है यह नहीं यहाँ पर रेखान के जो सब्द है वो उडान सब्द है रेखान के कौन सा है उडान है ना यहाँ पर कन्फ्यूज नहीं हो ना अपदान से जुदाई होता है अपदान से और उडान ए है उडान ए रिखान के थे और उडान में हमें बताना था तो उडान में भावबाचक है कौनसी है भावबाचक है ना भावबाचक उडान सब्द भावबाचक संग्या है जिस संग्या सब्द से पदार्तों की अवस्त गोण दोस धर्म अबस्ता इनका बोद होता है उसे भाव बाचक संग्या कहते हैं है ना भाव बाचक संग्या अंगला देख लेते हैं दोस्तों अंगला जो अपना परस्ण है वो है कि जिन सब्दों के तार्था खंड ना हो सकें और जो अन्य सब्दों की मिल से ना बने हो उन्हें क्या कहते हैं जो सब्दों के सार्थ खंड ना हो सकें और जो अन्य सब्दों की मिल से ना बने हो उन्हें क्या कहा जाता है योग रूड या फिर आविकारी अगर आपको रूड या योग रूड समझ में आ गया तो ये उत्तर गलत नहीं होगा आप लोगों का 12 का अंसर देख रहे हैं कौन-कौन गलत कर रहे हैं कौन सही कर रहे हैं तो बिकास जी प्रश्न किर्मांक 12 में GS की किलास होती अभी 4 बजे बिक्की जी जिन सब्दों के सार तक खंड ना हो सके हैं और जो अन्नक सब्दों के मेल से ना बने हो उन्हें क्या कहते हैं तो लगबक सही लोगों ने बिलकुश सही बताया कि सर उन्हें कहते हैं रूड और रूड सब्दों के सार तक खंड नहीं हो सकते है ना और ये अन्य सब्दों के मेल से नहीं बनते है ना ये वर्णों के मेल से बनते हैं अन्न वरनों के है ना और इनके कोई सार्थक खंड नहीं होते रूड सब्दों के तो आपका C आंसर क्या हो जाएगा C नमबर ठीक है हाँ अबिकारी तो अब्या होते हैं बिलकुल होते अबिकारी जो सब्द अन्य सब्दों के योग से ना बने हो और किसी बिसेस अर्थ को प्रगट करते हो तता जिनके टुकुलां का कोई अर्थ नहीं होता भे रूड कहलाते हैं जो सब्द कई सार्थक सब्दों के मेल से बने हैं वे कहलाते योगेक है ना और बे सब्द जो योगेक होते हैं किन्तु सामान अर्थ को ना प्रगट कर किसी बिसेस अर्थ को प्रगट करते हैं योगरूर कहलाते हैं जिन सब्दों को रूप में कभी कोई परिवर्तन नहीं हो उने अविकारी सब्द कहते हैं ये भी आपको पता है ठिक है और अबिकारी क्या होते है अब्याय होते हैं इनमें बिकार नहीं होता क्या कहते है बरनों के सारतक समोगो वर्णों के सार्थक समों को कहते हैं दोस्तों क्या सब्द सब्द कहते हैं तेरा में विल्को सही है ये कि आदिक वर्णों से बनी हुई स्वतंत्रा सार्थक ध्वनी सब्द कहलाती है है ना कल किस प्रकार का सब्द है कल कल बताना है दोस्तों अब ये भी कॉस्चन गलत नहीं होगा अगर आपको रूड योग रूड समझ में आ गया है लोकेंद्र जी, चौदा, कल किस प्रकार का सब्द है? और आपने बिल्कुँ सही बताया है कि सर कल की अगर बात कर रहे हो, आजा अगर समझ में आरवाए? कल किस प्रकार का सब्द है? तो कल कहता है रूड, रूड यानि की रूची पांडे जी, 14, 14 का बताया आपने, है मलता सिंग जी, योग रूड क्यों बोल ला है आप? आरवाए, देखो, रूड सब्द कौन होते हैं? जैसे मैंने यहाँ पर लिखा कल, कल लिख दिया, ठीक है? यहाँ पर मैंने लिख दिया पाट साला, ठीक है? और यहाँ पर मैंने लिख दिया क्या? यहाँ पर क्या लिख दें? दसानन, दसानन लिख दिया, ठीक है? तो यहाँ पर देखो, कि यह जो कल है, अगर इसकी हम खंड कर दें ऐसे, खंड कर दें यह ला अलग हो गया, का अल तो लाका कोछ अर्थ निकल रहा क्या बुलिसर नहीं निकल रहा काका निकल रहा नहीं निकल रहा अगर इनके कोई सार्थ खंड नहीं हो सकते यानि कि इनके खंड करने पर इनके अर्थ नहीं निकलते तो यह होते हैं रूड यह क्या होते हैं रूड अब जैसे पाठ साला है इसके सार्था खंड हो सकते हैं। जैसे पाठ एक इसका एक अर्थ होता है पाठ का। साला का भी एक अर्थ होता है। यानि कि दोनों की अर्थ निकल ला है तो ये क्या कहलाती है। योग एक है ना दसानन। दसानन में क्या होता है। दसानन में होता है दोस्तों कि इसका एक बिसेस अर्थ निकलता है तीसरा अर्थ निकल रहा है है ना दस है आनन जिसके अर्थात रावड के तीसरा अर्थ निकल रहा है ठीक है तो इस प्रकार से काल रूड है पाट साला योगे के दसानन योग रूड है है ना और योग चंदे को कौन सा सब्द बिकल्प सूचक है क्योंकि लेकिन अत्वा या तथा बिकल्प सूचक सब्द कौन सा है 15 का आंसर और यहां पर 15 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा हां तीसरे अर्थ की चर्चा करते हैं उत्तर हो जाएगा क्या कौन सा सब्द बिकल्प सूचक है तो बिकल्प सूचक जो हो जाएगा वो क्या होगा अत्वा है ना हम पहले बोलते थे न अपने जब पेपर देने जाते थे कि बिज्ञान के चमतकार निबंद लिखो अत्वा अत्वा गाय का निबंद लिखो तो इन वैसे या तो बिज्ञान का लिख लो या फिर गाय का लिख लो यानि कि ये क्या हो जाएगा, विकल्प सूचक हो जाएगा, कौन? अथवा, तो d. नम्मर आपका outtaेका बिलकुँ सही है, बेसब्द, जो बाक्याहन्षों अतवा बाक्यों में विकल्प प्रिगट कर देते हैं, उन्हें क्या कहेते हैं, टीक है? अगला देको से बिवक्ति है, से बेवक्ती काई की बेवक्ती है से यहाँ पर से बेवक्ती बतानी है किसकी है अधिकरण कारक की अपदान कारक की कर्म कारक की या उपर युक्त में से किसी की नहीं से बेवक्ती किसकी मानी जाती है और राइट आंसर आपका हो जाएगा पुलिसर से की बात करते हो तो अभी तो पड़ाता की ब्रक्ष से पत्ते गिरते हैं है ना और ये बिवक्ती चिन्न जो होता है से वाला ये होता है अपादान अपादान कारक का यानि बी नमबर ठीक है अपादान कारक बै कारक है जो एक बस्तू का दूसरी बस्तू के साथ अलग होना बताता है अपादान है ना अपादान ये याद रख लेना ठीक है अलग होना बताता है अपादान और यहां आया है दान और दान हम क्या करते जब कोई चीज हम दान कर देते हैं कोई चीज दान कर देते हैं जैसे मैंने ये पुस्तक दान कर दी तो ये हम से क्या हो जाएगी? अलग हो जाएगी दूसरे जगा पहुँच जाएगी तो ये क्या हो गया? ये अपा दान तत्परोस हो गया तो उत्पत्ती के आधार पर सब्द के कितने भेद हैं एक, दो, पाँच या तीन ब्रक्ष से पत्ती गिरते हैं अपनने पढ़ा था न से उत्पत्ती के आधार पर सब्द के कितने भेद हैं उत्पत्ती उत्पत्ती हो रही दोस्तो ब्यूत्पत्ती के आधार पर हमने तीन देखे है ना रूड, योगरूड और योगिक ये तीन देख लिए अब हमें उत्पत्ती के आधार पर देखना है तो उत्पत्ती के आधार पर होते हैं दोस्तों पांच प्रिकार के पांच प्रिकार के होते हैं उत्पत्ती की आधार पर कौन कौन से होते हैं, ये देखो, सबसे पहला तो तत्सम, पांच नहीं, पांच नहीं, पांच नहीं, पांच भी नहीं है, चार होते हैं, चार, उत्पत्ती की आधार पर चार, तत्सम तदवाव देशा जुर्बिदेशी, चार होते हैं, तीके, चार, उत्पत्ती की आधार पर चार, तत्सम तदवाव देशा जुर्बिदेशी, है ना, हाँ, चार होते हैं, ठीके, चार, उत्पत्ती की आधार पर च ब्यूत्पत्ति के आधार पर तीन सोला का क्या सेवे बक्ती चिन्ना पादान कारक्की तो है यहाँ पर संस्कार नहीं यहां पर यह भी होते हैं वह संकर नहीं होते वह नहीं यहाँ चारी होते हैhu अब यहाँ पर देखो कि सिख्छा खाली स्टान मनेश्च। उपर उठाती इस बाक में उचित निपात को रिक्तिस्थान में भरिये मुल रूप से चार ही होते हैं सिक्षा कालिस्थार मनुस्थ को उपर उठाती है इस बाक में उचित निपात को इस थान में भरिये संकर सब्द तो होते हैं लेकिन मोल रूप से चारी मान जाते उत्पत्ती की आधार पर ठीक है बिभक्ती पूँचा बिभक्ती से बिभक्ती चिन्न जुदाई नहीं से बिभक्ती भी अपादान से करण से भी आता है अपादान से भी आता है जवाब विबक्ती चिन्न की पूँचते तो से ही लिखते हैं इसमें अपादान से और करण से लेकिन करण से का अलग अर्थ होता है अपादान से का अलग अर्थ होता है तो ये नम्मर आपका बिल्कु सही होगा सिक्चा मात्र मनुस्थ को उपर उठाती हो प्रोक्त बाक में मात्र उचित निपात है जिसका प्रियोग करते हुए बाक को सार्थक बनाया गया है अंगला कोस्चन बताना है कि दो भासाओं के सब्दों को मिला कर बनाये गये सब्द कौन से है दो भासाओं को मिला करके आ गया ना वो शंकर बाला तो उन्नीस का जो आंसर होगा कि दो भुन भासाओं के सब्दों को मिला कर बनाये हुए जो सब्द हैं वो संकर है कौन से हैं संकर यनि बी नंबर ठीक है बी नंबर बर्न संकर सब्द ऐसे ओते है जो पूर्ण तक किसी एक भासा के बोली ना होकर दो भासाओं के सब्दों के मेलुम्न निर्मित होते हैं जैसे हिंदी फार्षई के हो गए चमकदार मौंबत्ती इस प्रिकार से है ना तो ये संकर सब दोते हैं कुछ जो बिभिन भासाओं से मिल करके बनते हैं ठीक है यहाँ पर बताना है कि सीम ने कल खालिस्तान काम नहीं किया इस बाक के लिए सही निपात का चेहन करना है ये निपात कहला था निपात तो कौन सा हो जाएगा उत्तर होगा इसका हाँ हाँ सी नमबर संकर ये वाला संकर है वेरी गोड ये वाला संकर है 19 में दो भासाओं के सा वाला है ना यहीं पर भी कन्प्यूज हो जाते ये सी नमबर होगा आपका ठीक संकर सीमा ने, सीम ने कल भी, कल भी काम नहीं किया, कल भी काम नहीं है, डी नमबर आपका यहां पर सही होगा, डी ठीक है बीस का कल ही नहीं कल भी काम नहीं किया ठीक है निपात ऐसे अब्वै होते हैं जिनका प्रियोक किसी सब्द पाक में सब्द पर बल देने के लिए किया जाता है निपात कहलाते हैं निपात भी अब पढ़ लेना सब्द के सब्द पर बल देने के लिए कल भी काम ने किया उसने है यह हो तो निपात का कोई सोतंत रस्ते तो नहीं होता परन्तु जब इनिपात संग्या सर्वनाम किरिया और विसे सर्षड के साथ अगर जो जाए तो बाक्यों को क्या बना देते हैं प्रभाव सालीग घहरा बना देते हैं, है ना, कुछ प्रमुक निपातों के उधार निम्रानुसार हैं, ये निपात कहलाते हैं, निपात पढ़ देना दोस्तों, कामे ही लोगों पर बनते हैं निपात, बोले निपात क्या बलाया गई, है ना, ये निपात कौन कौन से देखो, तक, भी, मात्र, केव प्रभावसाली बना देते हैं, बड़ाई ने मेज खालिस्तान बनाई है, इस बाक में उचित नेपात का चेहन करना है, तो कैसी बनाई है, ठीक, करीब, लगभाग या सायद, तो 21 में आपका हो जाएगा कि बड़ाई ने मेज ठीक बनाई है ठीक ठीक है ये स्वरी ठीक ये नमबर ठीक बनाई है ये नमबर सही होगा ठीक है निपात बहए अब्ब्य होते हैं जिनका कोई प्रताकस्ट तो नहीं होता परंतु इनका प्रयोक किसी सब्द पर बल देने के लिए किया जाता है ठीक है तो इनको हमें याद रखना है पिर देख लेते हैं और भी महत्पूर्ण है जो सरस्वती बिद्यालाय बारभी कक्छा खालिस्तान है इस बाक में उचित निपात लगाना है सरस्वती बिद्यालाय बारभी कक्छा नहीं है तक है भोपाल है या फिर मैं है बाईस सरस्वती बिद्यालाय बारभी कक्छा तक है तक है यानि की बी नमबर ठीक है तक है तो भी आपका बिल्कुछ सही हो जाएगा फिर यहाँ पर देखो क्या बात कर रहे हो मैंने तो सुना खालीस्तान नहीं इस बाक्त में रिक्तिस्तान पर निपात भरना है मैंने तो सुना ही नहीं मैंने तो सुना तो नहीं मैंने सुना सा भी नहीं क्या लगाओगे आप सुना भी नहीं कि सुना ही नहीं कौन सा ने पाता आगा दो मैं confused है प्रश्न किरमांग 23 पर 23 का आपका सही होगा कि मैंने तो सुना ही नहीं हम बोलते ना कि पता नहीं आपने क्या बोला था मैंने तो सुना ही नहीं तो D आपका बिलकुँ सही होगा है ना वर्णोसी निर्मित स्वतंत्र इवं सार्तक ध्वनी खालिस्तान कहलाती है क्या कहलाती है वर्णोसी निर्मित स्वतंत्र इवं सार्तक ध्वनी क्या कहलाती है 24 का अंसर बताना है और अनुपम जी संगीता जी उत्तर आपका सही होगा बोली सर बरनों से निर्मित स्वतंत्र तथा सार्तक ध्वनी कहलाती है क्या सब्द कहलाती है सब्द सब्द यानि B नमबर ठीके B आपका बिल्कु सही होगा नीचे दिये गए बाक में प्रियुक्त निपात सब्द को बताईए कि मेरे तो गिर्धर गोपाल दूसरा ना कोई इसमें हमें चैन करना है कि इसमें निपात बताना है ऐसे question पूछे जाते हैं दोस्तों इसमें निपात बताना है आपको क्या होगा निपात नीचे दिये गए बाक में प्रियुक्त निपात सब्द को बताईए अब आप लोग न निपात समझ गये होंगे कि निपात क्या कहलाते हैं, है ना, तो मेरे तो गिरधर ना अगर दूसरा ना कोई इसमें निपात कौन सा होगा, पच्चीस, संदीब जी बिलकुश सही, मतनब आप लोग निपात समझ गये हैं, क्या होती निपात, है ना, जो, ठीक है, तो उत्तर ह हो जाएगा हाँ, डेली होटी है, तो, तो होता है, तो, है ना, ये जो तो है, ये क्या है, निपात, मेरे तो गिरधर नागर, बाको को प्रभाव साली बना दिया गया, मुझे नहीं लगता कि अब कभी निपात आए और आप गलत करके आओगे, नहीं हो सकता, गलत, रचना के आधार पर सब्दों के भेद होते हैं, तो कितने होते हैं, और 26 में हमें चैन करना है, और आपका बिलकुस सही आंसर क्या होगा, रचना के आधार पर, या फिर ब्यूत पत्ति के आधार पर, ब्यूत पत्ति या रचना के आधार पर आपका ए नम्मर बिलकुस सही हो कितने प्रकार के होते हैं बाग किसे एक कॉस्चन आपका अबस बन जाता है है ना तब यहाँ पर आपको बताना है जल्दी से सभी लोग बताएंगे कि आपने हमें महान कर दिया एक ऐसा बाग को होगा आग्यार तक, बिसमयादी बोदक निसेधार तक या फिर एक च्छा बोदक किस प्रकार का बाग होगा इस चार विकल्प हैं अंकोर जी आपने हमें महान कर दिया एक कैसा बाग कहे एक कैसा बाग हो जाएगा आपने हमें महान कर दिया यहाँ पर चार विकल्प हैं और चार में से आपका यहाँ पर बिल्कुस सही आंसर होगा क्या होगा दोस्तो आपने हमें महान कर दिया तो यह क्या होगा क्या हो जाएगा बिस्मियादी बोधक कौनसा हो जाएगा बिस्मियादी बोधक बाक ठीके जिन बाक्यों में हर्स सोक घेरना आदी की भाव ब्यक्त हो उन्हें बिसमयादी बोधक बाक कहते हैं आपने हमें महान कर दिया ये कैसा है बिसमयादी बोधक ठीक है अंगला कॉस्चован आपको बताना है अर्थ की द्रिश्टी से बाक के कितने भेद होते हैं आपको बताना है अर्थ की द्रस्टी से कितने भेद होते हैं प्रश्ण किर्मान के दो में और यहां पर आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा कि अर्थ की द्रस्टी से जो बाक्त के भेद होते हैं आठ परकार के होते हैं आ से अर्थ और आ से आठ ठीक है तो ये आठ प्रकार के होते हैं रचना की द्रश्टी से तीन प्रकार के होते हैं रचना की द्रश्टी से तीन प्रकार के ऐसा सार्थक सब्द समूह जो विवस्तित हो तथा पूरा आस प्रगट कर सके बाक कहलाता है बाक्यों का बरगी करन द द्रश्टियों से होता है अर्थ की द्रश्टी से तथा रचना की द्रश्टी से ठीक है अर्थ की द्रश्टी से बाक आठ प्रकार के विधी बाचक, निसेद बाचक, आग्या बाचक, प्रस्न बाचक, विसमय बाचक, संदेह बाचक और एक्छा बाचक होते हैं ठीक है और र की द्रश्टी से आठ्च प्रकाल के होते हैं ठीक है अंगला आपको बताना की जिस बाग में एक उद्देश और एक विधे होता है भाग क्या कहलाता है उस बाग को क्या कहते हैं मिस्रबाक, आस्रितबाक, सन्युक्तबाक या फिर सरलबाक तो जिस बाक में एक उद्देश और एक बिधे होता है उस बाक को क्या कहा जाता है चार विकल्पे हमने पढ़ा था कि सर जो सरलबाक होता है सरलबाक इसमें एक विधे होता है और एक उद्देस होता है ठीक है तो जिस वाक में एक उद्देस और एक विधे हो उसे कहते हैं हम सरलबाग ठीक है तथा एक किरिया होती है एक करता होता है उसे साधरने या सरलबाग कहते हैं जैसे बिजली चमकती है पानी बरसा जबकि मिस्रबाग में मुख उद्देश विधे के अलाबा एक अधिक सामाय किरियाएं होती है सन्यूक्त वाग उस वाग को कहतीへ जिसकी दो या दो से अधिक सरल वाग अतवा मिसर वाग का अभ्याबों द्वारा सन्यूक्त होती है तो यहां पर आपको बताना है कि निम्लिखेत में से बिधान बाचक बाक कौन सा है बिधान बाचक बताना है प्रश्ण किरमांग को चार का उत्तर आप अपनी बात कह सकते हैं अब तक बह सो गया होगा बह ना तो स्वयम होता है स्वयम सोता है ना किसी और को सोने देता है जाड़े की धूप बहुत प्यारी लगती है बिधान बाचक बाक बताना है प्रश्न किरमा कि चार में कौन सा हो जाएगा बिधान बाचक बाक बाक से भी question पूछे जाते हैं और यहाँ पर आपको विधान बाचक बाक का chain करना है तब आपका यहाँ पर बिल्कु सही answer क्या हो जाएगा कि जाड़े की धूप बहुत प्यारी लगती है जाड़े की धूप बहुत प्यारी लगती है है ना वो आपका D number बिल्कु सही हो जाएगा कि कि बाक अनेक प्रकार क्यों हो सकते हैं इनमें ऐसे बिधान बाचक बाक क्या है जिन बाक्यों में किरिया के करने या होने की सूचना मिलती है उन्हें बिधान बाचक बाक कहते हैं जाड़े की दूप बहुत प्यारी लगती है तो बिधान बाचक बाक में क्या होता है किरिया के करने या होने की सूचना मिलती है किरिया के करने या होने की तो जाड़े की दूप बहुत प्यारी लगती है है ना तो यहां पर आपका विधान बाचक वाख हो जाएगा आपकी यात्रा मंगल मैं हो बाख किस प्रकार का है आपकी यात्रा मंगल मैं हो किस प्रकार का बाख है लोकेंद्र जी है ना मुसकान जी कमला जी आरबाय सबी लोग बताएंगे कि जाड़े आपकी यात्रा मंगल मंगलमाय हो अपन कई बार पढ़ते ना कि सरे तो एक्छा बाचक है कैसा है एक्छा बाचक यानि सी नमबर एक्छा बाचक बिल्कु सही होगा ठीक है फिर यहां पर हम बात करते हैं दोस्तों एक्छा बाचक की कि जिन प्रस्ण में प्रस्ण में दिया गया बाख आपकी यात मेरा मंगल मैं हो तुमारा कल्यान हो तो एक्षा आसीश और सुपकामनाएं जहां पर दी जाती हैं वो एक्षा बाचक बाग होते हैं ठीक है मैं भी आपके साथ चलता किन्तु मेरा स्वास्त ठीक नहीं है एह उधारन बाग के किस भेद पर अधारित है संग्या उप बाक के, मिस्र बाक के, सन्युक्त बाक के या इन में से कोई नहीं मैं भी आपके साथ चलता किन्तु मेरा स्वास्त ठीक नहीं है तो यहाँ पर बताना है कि यह किस प्रकार का आपका बाक हो जाएगा आपने पड़े हैं, रचना की दरश्टी से बाक के तीन भेद होते हैं पहला होता है दोस्तो सरल बाक, दूसरा मिस्र बाक और तीसरा होता है सन्युक्त बाक सबी लोगों को पता है, तो यहाँ पर मैं अगर आपको एक ट्रिक से सरल मिस्र सन्युक्त बता देंगे यहाँ पर कुछ इसके बाचक सब्द होते हैं जैसे यहाँ पर आपको पहचानना है कि किन्तू आया तो आप क्या लगा दोगे सरलबाग यह मिस्तर सन्युक्त बाग लगा देंगे जिसमें एक से अधिक सरलबाग समलित होते हैं वो सन्युक्त बाक्त होता है ठीक है जिन बाक्तों में दो से अधिक सरल बाक्त समुच्च ब्योदक अभ्याओं और तथा एबम किन्तु परंतु यानि कि मिस्र बाक्त बही होगा जिसमें और तथा एबम किन्तु परंतु से एक से अधिक बाक्त जोड़े होंगे ठीक है उन् किंतु परन्तु एबम तथा और ए सब दाते हैं सन्युक्त बाक्वें ठीक है अब यहां पर बताना है कि मौहन ने रभी की सिकायद की क्योंकि उसने मौहन को परिशान किया बाक निम्न मैंसे किस सरलबाक से बना हैं किस से बना हैं प्रश्ण के लमांग साथ का चैन कर यह सब सभी लोग रभी ने परिशान किया इसलिए मोहन ने उसकी सिकायत की रभी की परिशान के करणा मोहन ने सिकायत की यहां पर हमें सरल बाक से बना बताना है कि कौन सा है चार बिकत में से आप चेहन करेंगे आपको दिख रहा होगा सभी लोग को दिख रहा है तब यहां पर आपका उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न किरमांग साथ में रभी ने परेशान किया इसलिए नहीं है रभी की परेशान के कारण मौहन ने सिकायत की ये भी नहीं है जब रभी ने परेशान किया तब तो ये भी नहीं है उत्तर क्या हो जाएगा कमला ठाकुर जी वेरी गूड उत्तर होगा कि मोहन ने रवी से परिशान होकर उसकी सिकायत की यह आपका सरल बाक होगा डी नमबर ठीक है डी आपका बिलकु सही हो जाएगा अब यहाँ पर देखें कि जिन बाक्यों में केवल एक ही उद्देश है और एक ही बिधे है उन्हें सरल बाक साधन बाक कहते हैं प्रस्न में दिये गए बाक्यांस मोहन ने रवी की सिकायत की क्योंकि उसने मोहन को परिश किया का सरल बाक मोहन ने रवी से परिशान होकर उसकी सिकायत की से वना है जबकि बाकी बिकलपों में मिस्रित बाक्यों के उधारन दिये गए हैं है ना अब यहाँ पर राम पढ़ता है बाक कैसा है राम पढ़ता है एक उद्देश और एक बिधे है तो कौनसा हो जाएगा सरल होगा की मिस्र होगा तो आपको बताना है दोस्तों सभी लोग लाइक कर देना की राम पढ़ता है बोले सर एक उद्देश और एक बिधे हो बहाँ पर आपका हो जाता है कौनसा बाक शरल बाक सरल यानि एक नमबर राम पढ़ता है यही एक सरल बाक है राम क्या है करता और पढ़ता क्या है किरिया ठीक है तो और ये चीज़ आपको याद रखनी है ना मिस्रबाग पहचाने मिस्रबाग कौन सा मिस्रबाग के प्रश्न किरमां के नौ में अनिकेत जी लपसौनी कविता जी तो यहां पर प्रश्न किरमां के नौ में मिस्रबाग पहचानना है अच से सपल होंगे तो नौ का आंसर आपको चैन करना है और नौ का आपका बिलकुश सही होगा कि उसने कहा मैं निर्दोस हूँ उसने कहा मैं निर्दोस हूँ यहाँ पर आपका कौन सा हो जाएगा दोस्तो बी नंबर बी नंबर जो है वो बिलकुश सही होगा उसने कहा मैं निर् अननासरत उपबाग होंने मिसर्इट बाग कहते हैं हैना इनमें एक मुकक उद्स और मुकक बिदे के रावा एक से अधिक समापिका किरियाएं भी होती है वोगत बाग मिसरइट का मिसर बाग है यानि कि उसने कहा मैं निर्दोस हूं उसने कहा ठीक है तो एक से अधिक बाग जहाँ पर जुड़ी रहते हैं बहाँ पर आपका क्या हो जाता है दोस्तों मिस्र बाग हो जाता ठीक है यहाँ पर हम देखते हैं अंगला जो है अरे मुझे तो ऐसी उम्मीद नहीं थी अर्थ की दरश्टी से कौन सा बाग है अरे मुझे तो ऐसी उम्मीद नहीं थी अर्थ की दरश्टी से बाग क्या है संदेह बाचक, शंकेत बाचक, बिसमय बाचक या फिर प्रस्ण बाचक तो कौनसा हो जाएगा अरे मुझे तो यह ऐसी उम्मीत नहीं थी अर्थ की दरश्टी से यह जो उत्तर हो जाएगा अर्थ की दरश्टी से बाग आठ प्रकार के होते हैं और यहां पर हो जाएगा आपका कौनसा बिस्मय सूचक बिस्मय सूचक उप्रोक्त बाक अर्थ की द्रश्टी से बिस्मय बाचक बाक है जिन बाक्यों से आश्चर, घिरना, क्रोध, सोक है ना आदी भावों की अभी व्यक्ति होती है उन्हें बिस्मय सोचक कहते हैं यहाँ पर अरे मुझे तो यसी उम्मीद नहीं थी मतलब यहाँ पर क्या हो गया आश्चर हो गया कि आश्चर का काम तो आश्चर के भाव हो रहे हैं या फिर घिरना के भाव, क्रोध के भाव या सोक के भाव इस परकार से अगर भाव आते हैं बाक में तो बहाँ पर आपका बिस्मय सूचक हो जाता है बिस्मय बाचक बाक के हो जाता ठीक फिर नेक्स्ट आपको बताना है कि कमल मोहन के लिए गैंद लाता है बाक में प्रियुक्त कारक कौनसा है प्रियुक्त कारक बताना है प्रियुक्त कारक के ग्यारा में मोहन के लिए गैंद लाना तो उत्तर आपका क्या होगा कमल मोहन के लिए गैंद लाता है बाक में तो के लिए है के लिए ये क्या है कारक है यानि बी नमबर ठीक है बी नमबर जी है बिलकुँ सही है बाक में प्रियुक्त कारक के लिए है जिसके लिए क्रिया की जाती है अत्वा जिसे कोई बस्तू दी जाती है वहाँ संप्रदान कारक होता है संप्रदान कारक होता है इसका भी हैं संदेहार तक है संकेतार तक है भिसमय बोड़क है या फिर प्रशनार तक बाग है कौनसा बाग केहां पर हो जाएगा पूजा जी कोंसा बाग है अनजु सास्त्री अरे आप भी है बाग को अर्थानुसार पहचानना था तो यहाँ पर आपका बिल्कुस सही आंसर होगा, कौन सा? बिस्मय बोदक है ना अरे आप भी हैं बिस्मय बोदक बाग है जिन बाग क्यों से आस्चर घिरना त्रोध सो कादी भावों की अभीव्यक्ति हो वो बिस्मय सूचक बाग होते हैं एक कोस्चन भी पूचा जाता है है ना अब आपको बताना हनी केतन की पूर्ण भाग के अनिवार संगठन है तो कौन है उद्देश और किरिया करता और कर्म उद्देश और विधे किरिया और करता तो अमरजीत जी पूर्ण भाग के अनिवार संगठक कौन से होते हैं पूर्ण भाग के तो यहां पर पूर्ण बाक्ट के जो अनिभार संगटक होते हैं वो होते हैं दोस्तों कौन से उद्देश और बिधे उद्देश और बिधे ये पूर्ण बाक्ट के अनिभार संगटक होते हैं यानि कि बह पूर्ण बाक को होगा जिसमें उद्देस हो और विधे हो है ना बही पूर्ण बाक कहलाएगा पूर्ण बाक के अनिवार संगठक उद्देस और विधे हैं जिसके बारे में बात की जाए इसे उद्देस कहते हैं जिसके बारे में बात की जाए उसे उद्देस कह जो बात की जाए उसे बिधे कहते हैं, है ना क्या तुम लड्डू खाओ, बाक कर्म बाच में होगा, क्या होगा, कर्म बाच में ये कौन सा बन जाएगा दोस्तों, कर्म बाच भी आपने पड़े हैं, यहां पर है क्या तुम लड्डू खाओगे, खाओगे, है ना, तो यहां पर हमें कर्म बाच्च बनाना है और आपने पड़े हैं कर्तरी, कर्म, भाव बाच्च ये तीन प्रकार की बाच्च होते हैं और बाच्चों की जब बात आती है तो जब कर्म बाच्च की बात आती है तो यहां पर है क्या तुमसे लड्डू खाया जाएगा क्या तुमसे लड कर्मेबाच कहते हैं उक्तबाक क्या तुम से लड्डू खाया जाएगा यह क्या है कर्मेबाच रृता क्या है कर्मेबाच दोस्तो कर्मेबाच जहां करता की प्रधानता हो बहां पर करतरी बाच और जहां पर भावों की प्रधानता हो बहां पर भाव बाच होता है तुम क्या कर रहे हो इस बाक का बिधी बाचक क्या होगा तुम क्या कर रहे हो अधिकान से लोग पूछते हैं आप जब भी बात करते हैं फोन में करते हैं या कहीं पर आपन बोलते हैं तुम क्या कर रहे हो है ना तो ये आपको बिधी बाचक बात है इसका कौन सा होगा ये भी आपको पता ना है बिधी बाचक जहाँ पर कुछ करने और कुछ होने की बात होती है बहाँ पर आपका बिधी बाचक हो जाता है जहाँ पर कुछ करने और कुछ होने की तो तुम क्या कर रहे हो इसका बिधी बाचक बाक बनाना है तो हम पूछ लेंगे तुम कुछ कर रहे हो, तुम कुछ कर रहे हो, तो जहां पर करने और होने की बात होती है, बहां पर बिदी बाचक बाग होता है, है ना, और दोस्तों, यहां पर जिन बाग को में किरिया कि होने या करने का बोध हो, बहां पर आपका बिदी बाचक बाग होगा, है ना, ये भी आपको याद रखना है और इसमें तुम कुछ कर रहे हो ये विधी बाचक हो जाएगा यानि आपका उत्तर क्या हो जाएगा बी नमबर हो जाएगा सी के पंकजी इसको याद रखेंगे बी नमबर को ठीक है फिर आंगे देखते हैं आंगे जो अपना एक प्रस्ण है कि निम् प्रादेशिक भासाएं हैं लड़के खेल रहे हैं अब आपको बताना है दोस्तों यहाँ पर की बाक में सब्द निर्माण सब्द निर्माण संबंदी जो असुद्धी है वो कौनसी है हमें चैन करना है यहाँ पर और बाल सुदा जी स्वनम पांडे जी जो उत्तर इसका सई हो जाएगा सोला का वो हो जाएगा एक नमबर कौनसा है सब्द निर्माण संबंदी असुद्धी एक बाक में है बे एक लब्द प्रतिष्टित व्यक्ति हैं एक नमबर आपका बिलक उनकी आपस में घनिष्ट मित्रता है सही है भारत में कई प्रादेशिक बासा हैं लड़के के लिए तो यह नमबर आपका बिलकुँ सही हो जाएगा हे भगवान मेरी रक्षा कीजिए बाक में कारक पहचानिये शंबंद कारक शंप्रदान कारक शंबोधन या फिर कर्म कार यह बताना है हमें हे भगवान मेरी रक्षा कीजिए इसमें जो बाक कहे वो कौन सा है हम बोलते ना कि वो है संबोधन हम क्या कर रहे हैं संबोधन कर रहे हैं यानि सी नमबर आपका बिलकुँ सही होगा संबोधन कारक जिसमें किसी को बुलाने अत्वा सचेत करने का भाव प्रगट होता है उसे संबोधन कारक कहते हैं है ना यह आपको याद रख लिना और यह संबोधन चिन्न आपको इस प्रकार से लगा जाता है भगवान मेरी रक्षा करना है ना तो संबोधन कारक हो जाए है ओह मेरा सिर फटा जा रहा है यहां पर बाक कौन सा होगा और अठारा का बिल्कुस ही बताया है कि यहां पर हो जाएगा बिस्मय बाचक है ना उप्रोक्त बाक अर्थ की दर्ष्टी से बिस्मय बाचक बाक है जिन बाक्यों में आश्चर गिरना क्रोध सोकादी के भाव अभिव्यक्त हो उसमें बिस्मय बाचक बाक होता है ठीक है भगवान करे तुम जल्दी अच्छे हो जाओ ओधरन कैसा है बिधी बाचक है संकेत है एक्छा से आप बोल रहे हो या बिस्मय बाचक है भगवान करे तुम जल्दी ठीक हो जाओ किसी के प्रेसर में तो नहीं बोल रहे हम अपनी एक्छा से बोल रहे हैं कि भगवान करे तुम जल्दी ठीक हो जाओ तो एक्छा बाचक बाग होगा क्या होगा एक्छा बाचक बाग बाग सब्दों का बहित आधार पर बाग आठ प्रकार के रचना की आधार पर बाग तीन प्रकार के मैंने आपको कई बार बताया है कि आ अर्थ में जब हम अर्थ लिखते हैं तो यहां पर आ आता है पहले आ आ से अर्थ और आ से आठ आठ भी लिखो तो आठ तो अर्थ के आधार पर आठ और जब हम रचना लिखते हैं ये प्रशन भी कई बार पूचा गया तो रचना में तीन वरन आते हैं तो रचना की द्रश्टी से तीन प्रकार के अर्थ की द्रश्टी से आठ प्रकार के रचना की द्रश्टी से तीन प्रकार के उसका मुख चंद्रमा के समान सुंदर है इस बाक में चंद्रमा के समान है, समान सुंदर है, इस बाक में जो साधारन धर्म है, धर्म है, वो क्या है, चंद्रमा है, क्योंकि चंद्रमा के समान सुंदर है, तो साधारन धर्म जो है, वो क्या है, चंद्रमा, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रख ली निस, उन्होंने राह में काट बिखेर दिये और स्वयम कुंज की ओट में छिप गए बाक का कौन सा प्रकार है बाक का प्रकार चेहन करना हमें 21 में सबी लोग लाइक जरू कर देंगे रात में 11 बजे भी अपनी जीके की किलास होती है वो भी जरूर अटेंड करें है ना और दोस्तों 4 बजे नेक्स्ट किल बिख्यान की होगी और करेंट अफ्यर्स का वीडियो भी सुवे आ रहा है उनको भी देखें साथ बजे एक MPGK का ओल्ड वीडियो भी आता है वो भी जरूर देखें उससे भी आपका रिवीजन होगा उन्होंने राह में काटे बिखेर दिये और स्वयम कुंज की ओट में चिप गए यह आपका मिस्रित नहीं होगा यह आपका संयुक्त होगा संयुक्त यानि की सी नंबर इसका सही हो जाएगा अधिकांस लोगों ने डी बता दिया यह डी नहीं है दोस्तों यह सी है 21 का उन्होंने राह में काटे बिखेर दिये स्वयम कुंज की ओट में चिप ग कहलाते हैं जब कि सादान बाकों से कहते हैं जिसमें यह कुद्दे सुरेक विधे होता है है ना तो यहां पर एक और सब्द आया है कौन सा और और आया है तो और से ही आप पहचान जाते कि सर ए क्या है संयुक्त बाक है इसके कुछ बाचक सब्द होते हैं तो इनको भी आप को अभी अपन ने पढ़ा था ना कि संयुक्त बाक में कौन-कौन सी आते हैं हैना वो पढ़ा था किंटू परंटू और तथा एबं यह जो सब आते हैं यह बाक में अगर आ गए तो मान की चलो कि वो संयुक्त बाक है cdc अगर आपको समझ में नहीं आता तो ठीक है फिर आंगे से यहाँ पर देखते हैं दोस्तों कि निम्न मैंसे मिस्टर बाग कौन सा है मैंने आस्चर से कहा कीडे है ना उसने नीना का ब्रोध नहीं किया और बड़े धैर और लगन के साथ मौके का इंतजार करता रहा अब मिस्टर बाग का आपको बताना है कि कौन सा हो जाएगा मिस्टर बाग यानि कि आपका प्रश्न किरमांग बाइस बाइस का उत्तर क्या हो जाएगा और यहां पर जो है दोस्तो वो क्या है यहां पर आपका जो है यहां पर आपको मिस्रित बाग की पहचान करनी है तो यहां पर यह तो आपका क्या है सन्युक्त होगा गलत लिख गया है यहां पर जो है गलत लिख गया है यह देखो यहाँ पर कि जिन बाग को में दो या दो से अधिक सरल बाग समुच्चे बोदक अब्याओं और तथा पर पर परंतु आदी से जुड़े हो उन्हें सन्युक्त बाग कहते हैं जैसे उसने मीना का ब्रोद नहीं किया और बड़े धैर सहिधात यह आपका एक सन्यु तो बाग हो जाएगा है ना यहाँ पर मिस्टर पूचा गया है तो यहाँ पर मिस्टर का उधारन भी नहीं है ठीके इस सन्युक्त हो जाएगा सन्युक्त है ना इस प्रकार से सन्युक्त बाग मिस्टर बाग कैसे कहते हैं यह बताना 23 का अंसर जिन में एक ही करता और एक ही यह चीज हमें बतानी है हाँ लोकिंद्र जी 23 मिस्र बाग किसे कहते हैं मिस्र बाग आपको बताना है और बोले सर कि जिन में एक साधारन बाग तता उसकी अधीन दूसरा उप बाग को हो वो कहलाता है आपका कौनसा मिस्र बाग वो क्या कहलाता है जिन में एक साधारन बाग क होता है और उसकी अधिन दूसरा उपबाग होता है वो आपका मिस्रबाग कहला तर देखें कि जिन बागकों में एक मुक तथा प्रधान बागक हो और अन्य असरित उपबागकों ने मिस्रित बागक कहते हैं बात करें कि इन में एक मुख उद्देश और मुख विदे के अलावा एक से अधे समापी का किरियाय होती है जैसे यदि परिस्रम करोगे तो उत्रिन हो जाओगे परिस्रम करोगे तो उत्रिन हो जाओगे है ना तो जो उत्रिन हो जाओगे वाला है पूरन रूप से इस पर ड depend होता है है ना तो ये भी आपको याद रख लेना है जिन बाक्यों में आग्या प्रातना उद्देस आदी का ग्यान होता है उन्हें बाक कहते हैं उन्हें कौन सा बाक कहते हैं जैसे बाजार जाकर फल ले आओ मोहन तुम बैठ कर पड़ो या फिर बड़ों का सम्मान करो तो हमने पड़ा भी है कि जिसमें आग्या प्रातना हो या उद्देस्त हो उसमें दोस्तों आपका कौन सा हो जाएगा आग्या बाचक हो जाएगा आग्या बाचक है ना तो आपका जो सा नमबर है सी नमबर आग्या बाचक बिलकु सही है जिन बाक्यों में आग्या प्रातना अग्यां बाचक बाग कहलाते हैं अब आपको बताना कि या तो तुम सुधर जाओ या विद्ध्यालाई से निकल जाने के लिए तैयार रहो या तो तुम सुधर जाओ या विद्ध्यालाई से निकल जाने के लिए तैयार रहो इसमें कौन सा बाग होगा सरल बाग, सन्युक्त बाग, मिस्र या प्रोक्त मैंसे कोई नहीं कौन सा बाग हो जाएगा दोस्तो और यहां पर अपनने देखा कि तर हमने अभी उपर पड़ा था कि सन्युक्त बाग में या सबदा या तो तुम सुधर जाओ या बिद्ध्यालाय से निकल जाने के लिए तयार हो जाओ यानि कि एक से अधिक सरल बाक जहां पर जो होता है वो सही हो जाते ठीक है तो या तो तुम सो दर जाओ या बिद्ध्यालाय से निकल जाने के लिए तयार हो जाओ तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा पर परन्तु इतने अगर सब दाते हैं तो आपको क्या लगाना है सन्युक्त बाक ठीक है क्या लगाना है सन्युक्त बाक और बाक को भी आपको पड़ लेना है थोड़ा सा है ना क्योंकि कभी-कभी ये डिस्टर्ब भी हो जाता है कभी-कभी मलब 5% 5% भी नहीं बाकी कभी-क अब ये वो हो जाता है, अब बाद है, अब बाद हो जाता है ना, तो बाग को भी पढ़ लेना है, और और तथा एबम पर परंतु, ये अगर सब दा रहे हैं, तो उनको मान के चलना है 95% की इसमें कौन सा होगा, सन्युक्त बाग होगा, ठीक है, ये भी आपको देख लेना है और तथा एबम पर परंतू ठीक है इस सन्युक्त बाक्त का बाक्त की एक पहचान होती है है ना अब यहाँ पर देखें कि राम ने मोहन की गाड़ी खरीदी इस बाक्त का मिस्टर बाक्त में रूपांतर क्या होगा गाड़ी खरीदी मोहन ने राम की राम ने उस गाड़ी को खरीदा जो मोहन की थी राम ने मोहन की गाड़ी खरीदी या फिर ओप्रोक्त में कोई नहीं तो मिस्टर बाक्त का आपको बताना है कि मिस्टर बाक्त में रूपांतर कर दिया तो यहाँ पर दोस्तो सामान सा क्वेस्चन है कि राम ने उस गाड़ी को खरीदा जो मौहन की थी जो मौहन की थी यह ना तो यह जो बाक के दूसरा वाला है पूर्टा इस पर डिपेंड है कि राम ने उस गाली को खरीदा जो मौहन की थी ये इस परकार से मिस्तर बाक होता है मिस्तर बाक की अगर बात करें तो उन बाक्कियों को कहते हैं जिन बाक्कियों में एक मुक्ष प्रधान बाक हो और दूसरा अन्य अस्रे तो बाक हो है ना तो यहां पर अगर बात करें कि राम मौहन ने गाली राम ने मौहन की गाली खरीदी का मिस्तर बाक होगा रूपांतर करने पर बना बाक है कि राम ने उस गाली को खरीदा जो मौहन की थी ठीक है नेक्स्ट आपको बताना है कि जिन बाग को में किरिया करने या होने की सूचना मिले उन्हें बाग कहते हैं जैसे मैंने दूद पिया किरिया हो रही है बरसा हो रही है राम पढ़ रहा है तो इसमें हमें सूचना मिल रही है कि किरिया हो रही है किरिया हो रही है तो किरिया होने का और दोस्तों जिन बागर करने या होने का अगर बोध मिले सूचना मिले तो बहां पर जो हो जाता है अपना कौनसा हो जाता है आपन पड़ रहे हैं वह उता है बिधान बाचक बिधान बाचक हो जाता है कांती जी है ना बिलको सही अंजू जी किरन जी जिन बाग क्यों में किरिया के करने या होने की सूचना मिले उन्हें बिधान बाचक बाग कहती जैसे मैंने दूद पिया या फिर बर्सा हो रही है ठीक है? और जिन बाख्यों में हम 80, सुभकामना éna और जो चीज़ हम एक्छा से बोलते हैं बहाँ पर एक्छा बाचक बाख होता है जहां पर आग्यां प्रात्ना उपदेश दिया जाता है बहाँ पर आग्यां बाचक हो जाता है फिर 28 करना है कि निम्लेकित बाग के लिए नीचे दिए गए बिकल्पों में ऐसे बाग की प्रकार को चुन्नित करना है इस्वर करे तुम्हारा जीवन सुखमाय हो अब आप एक्छा से बोल ला हो कि किसी के प्रेसर में बोल ला है बोले से किसी के प्रेसर में नहीं बोल ला है दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टूडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते वर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोड्स भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूं कि यह जो सेल्फ स्टडी किलासे से इस प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं त प्ले स्टोर में आपको सेल्फ स्टडी किलासेस का एप दिखने बाला है ठीक है यह इमेज उसमें डली है यह आईकन यह लोगो उसमें डला है ठीक है अब दोस्तों इसको इंस्ट्राल करना है यहां से आप इंस्ट्राल करेंगे ठीक है अब इंस्ट्राल करेंगे तो बहा